पूर्णेन्दु सुंदर मुखादर विंद नेत्रात् कृष्णात् परम किमपि तत्त्वमहं न जाने। तब भी वो सौंदर्य के निधि थे। और 5000 वर्ष के बाद भी जब मीरा उनको देखती है तो वो भी भगवान श्याम सुंदर के रूप में रंग में रच जाती है और वो कहती है कि मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरों न कोई, जाके सिर मोर पखा मेरो पति सोई। तो ये इसका मतलब ये हुआ कि परमात्मा जो तिहु काल एक रस रहा ही, परमात्मा वो है जो तीनों कालों में एक रस रहता है, परिवर्तित नहीं होता है। तो वो सत्य स्वरूप है और फिर चिद स्वरूप है। चिद मानी ज्ञान। हम लोग ज्ञानी नहीं हैं, कथा सुनते हैं, कथा का प्रवचन भी करते हैं, और कथा के प्रवचन वाले के लिए ही अगर संकट आ जाए तो फिर वो रोने भी लग जाते हैं। लेकिन चिद तो वो है जो विषम से विषम परिस्थिति में भी जीवन में स्थित रहे, उसे ज्ञान कहते हैं। श्री कृष्ण जी का जन्म कहाँ हुआ? जेल के अंदर में। एक घंटे भी वो मां के आंचल से लिपट करके आंचल का दूध नहीं पी पाए। पिता ने रोते रोते अपने उस लाडले पुत्र को अपने यहां से ले जाकर के गोकुल में छोड़ दिया। जब वो 5-6 दिन के थे तभी पूतना बुआ आ गई। जिस बालक को माखन मिश्री खिलाया जाना चाहिए वो जहर भरा हुआ इस तरह से दूध पिला रही थी उसको। भयानक काली सर्प ने उन्हें डस करके मार डालने की कोशिश की। अघासुर, बकासुर, कितने कितने भयानक भयानक राक्षस आए, लेकिन श्री कृष्ण जी बी हैप्पी, क्योंकि जिसके जीवन में सत्य ज्ञान है और जिसके जीवन में वास्तविक ज्ञान है वह विषम से विषम परिस्थितियों में भी घबराता नहीं है, क्योंकि ज्ञान का वो प्रयोग करता है। और ज्ञान हमें ये बताता है कि हम शरीर नहीं है, हम क्या हैं? आत्मा है। जो भी घटित प्रतिघटित घटनाएं घटेंगी वो शरीर के ऊपर घटेंगी, आत्मा का कोई भी कुछ बिगाड़ नहीं सकता है। ये है ज्ञान। तो परमात्मा श्री कृष्ण का ज्ञान अगर देखना हो तो कैसे देखोगे? किस पुस्तक से पता लगेगा भगवान कृष्ण कितने ज्ञानी थे? भगवत गीता को पढ़ो। भगवत गीता के 18 अध्याय में सांख्योग, भक्तियोग, कर्मयोग का जो निरूपण श्री कृष्ण जी ने किया है, बड़े बड़े जगतगुरु लोग, शंकराचार्य जी ने भी उसी पर टीका की तो जगतगुरु कहलाए, रामानुजाचार्य, निम्बारकाचार्य, चैतन्य महाप्रभु जी, बड़े बड़े सत्पुरुषों ने उस भगवत गीता की टीका की और विद्वान हुए। इसलिए ध्यान रखना, जो भगवान श्री कृष्ण का ज्ञान है, आज भी मिलिट्री में भगवत गीता पढ़ाई जाती है नौजवानों को कि आओ इससे हम जीपे ना जायते म्रियते वा कदाचन नायम भूत्वा भविता वा न भूयः अजो नित्यम शाश्वतो यम पुराणे ना हन्यते हन्यमाने शरीरे।
इसलिए श्री कृष्ण जी का अगर ज्ञान देखना है तो भगवत गीता को देखो, सत चित आनंद। तीसरी चीज जो श्री कृष्ण के स्वरूप में है वो क्या है? आनंद। आनंद केवल भाषा में ना हो, तुम्हारे चेहरे पर दिखलाई पड़े। कैसी विषम से विषम परिस्थिति आ जाए, रामचरितमानस में कहा है नवधा भक्ति में नवमी भक्ति क्या है कि सब नवमु सरल सब सन छलहीना, मम भरोसे ही है हरस नदीना।
नवम सरल सब सन छलहीना, मम भरोसही हरस नदीना।
नवमु सरल सब सन छलहीना, मम भरोसे ही है हरस नदीना।
नवम सरल सब सन छलहीना, मम भरोसही हरस नदीना। नवम सरल।
नवमी भक्ति है सरल, और मम भरोसे ही है हर्ष नदीना। विषम से विषम परिस्थिति में भी परमात्मा का विश्वास। कितना भी ईश्वर आपको धन दे दे, फूल करके कुप्पा मत बनना, और कितना भी आपका चला जाए तो हाय हाय करके रोना मत। इसी का नाम है सत चित्त और आनंद। श्री राम के और कृष्ण के चरित्र से सबसे बड़ी जो हमें प्रेरणा मिलती है वो प्रेरणा ये मिलती है कि आप कभी भी भगवान श्री कृष्ण का चित्र, कभी भी भगवान कृष्ण का मुख आप उदास नहीं देखेंगे। कोई भी फोटो उठा करके देखो, बंशी विभूषित करा नव नीरदाभात, पीताम्बरा दरुण बिंब फलाधर उठा। तो इस श्लोक में सच्चिदानंद रूपाय फिर विश्वोत्पत्त्यादि हेतुवे भगवान की सामर्थ्य शक्ति क्या है? कहा वो विश्व की वो ही उत्पत्ति करते हैं, वे ही भरण पोषण करते हैं और वे ही इसका संहार करते हैं। ये उनकी सामर्थ्य शक्ति है, विश्वोत्पत्त्यादि हेतु। फिर उनकी स्वभाव शक्ति क्या है? का जो उनकी शरणागति आ जाता है उसके तीनों प्रकार के जो ताप हैं, दैहिक दैविक भौतिक तापा, उन सबको वो नष्ट कर देते हैं। ये भगवान का स्वभाव शक्ति है। आए शरण तजाओ नहीं ताहू। श्रीमद् भागवत में प्रारंभ में बताया गया है, नैमिषारण्य की पवित्रतम भूमि पर शौनकादि ऋषि ज्ञान की जिज्ञासा जब करते हैं तो उनके बीच में श्री सूत जी का पदार्पण होता है। सूत जी का वो पूजन, अभिनंदन, स्वागत करते हैं और उसके बाद में वो पूछते हैं कि महाराज कथा ऐसी आप दिव्यतम कथा सुनाने की कृपा करें कि शाश्वत कृष्ण भक्ति जो भगवान की नंदनंदन श्याम सुंदर की शाश्वत भक्ति को देने वाली हो। और ऐसी दिव्यतम ज्ञान के लिए कहते हैं भक्ति ज्ञान विरागाप्तो विवेको वर्धते महान। ऐसे विवेक का अभिवर्धन इस कथा के माध्यम से हो जो भक्ति ज्ञान और वैराग्य से आप्लावित हो। और इस प्रश्न के उत्तर में फिर उन्होंने बड़ी महत्वपूर्ण बातें बताई हैं। उन्होंने कहा इन सारी चीजों का समाधान जो जो तुम्हारे प्रश्न हैं, यदि इनका समाधान तुम चाहते हो तो आप श्रीमद् भागवत की कथा सुनो। ये भागवत कथा क्या है? क्या ये भागवत कथा इतनी महत्वपूर्ण है कि इस भागवत कथा को जब शापित 7 दिन में जिसकी मौत होने वाली थी उस राजा परीक्षित को सुखदेव जी महाराज जब कथा सुना रहे थे तो इतने इसके महत्व को जानते हुए देवराज इंद्र समस्त देवताओं के साथ में अमृत कलश लेकर के आए, लेकिन सुखदेव जी ने फटकार करके भगा दिया। अभक्तांस तांस विज्ञाय ना ददौ कथामृतम। अर्थात ये जो श्रीमद् भागवत कथामृत है ये स्वर्ग के अमृत से भी ज्यादा महत्वपूर्ण है। और उसके बाद में ये बताया गया है कि महर्षि नारद जी ने इस कथा के महत्व का विस्तार किया है। बोले नारद जी को इसका अवसर कहां से मिल गया? कहा नारद जी एक बार धराधाम पर उतरे और वहां पर उन्होंने भक्ति को भयानक कष्ट से जब गुजरते हुए देखा तो महर्षि नारद जी ने उन्हें पुनः ज्ञान और वैराग्य से युक्त करने के लिए, क्योंकि भक्ति है मां और उसके दो पुत्र हैं, ज्ञान और वैराग्य, उनको पुनः जागृत करने के लिए जब वो यात्रा कर रहे थे तब उनकी भेंट सनकादि सिद्धों से होती है। और सनकादि सिद्धों से उन्होंने पूछा कि महाराज कभी कभी ऐसा होता है जिस वस्तु को हम खोज रहे हैं वो हमारे बगल में होती है, लेकिन हम हताशा के कारण उसे समझ नहीं पाते, खोज नहीं पाते। नारद जी महाराज जिन सौनकादि ऋषियों के लिए जा रहे थे वो सौनकादि ऋषि सनक, सनंदन, सनातन, सनत कुमार, चारों सनकादि सिद्ध उनके बगल से गुजर रहे थे। उन सनकादिकों ने उनसे पूछा कि कथम ब्रह्मन दीन मुखा कुतश्चिंतातुरो भवान त्वरितं गम्यते कुत्र कुतश्चागमनं तव।
हे महाराज, महर्षि नारद जी, आप तो ज्ञान और वैराग्य के कल्पतरु हैं। कथम ब्रह्मन दीन मुखा, लेकिन आज आपका दैन्यता युक्त चेहरा क्यों है? आप इतनी आतुरता और व्याकुलता के साथ में किस तरफ भागे चले जा रहे हैं? इदानीम शून्य चित्तोषि गत वित्तो यथा जना, आज आपका चित्त खोया खोया शून्य मालूम पड़ रहा है, ऐसा प्रतीत हो रहा है मानो कि किसी का सारा का सारा धन लुट गया। संत का धन क्या होता है? राम भगत चिंतामणि सुंदर, भक्ति ही सबसे बड़ा धन है। और नारद जी का वस्तुतः वो भक्ति ही धन लुट गया है, वो बड़े बेचैन और व्यथित मालूम पड़ते हैं। और तब नारद जी ने पूरी घटना बताई है। अहम तो पृथ्वी में आतो ज्ञात्वा सर्वोत्तमामिति पुष्करम चा प्रयागम चा काशीम गोदावरीम तथा हरिक्षेत्रम कुरुक्षेत्रम श्रीरंगम सेतुबंधनम एवं आदिश तीर्थेषु ब्रह्माण इतस्ततः। महाराज, मैंने सोचा कि जिस धरा धाम से भगवान इतना प्रेम करते हैं, धन्यास्तुते भारत भूमि भागे, धन्य वो भारतवर्ष की वसुंधरा, गायंती देवाः किल गीत कानी। इस भारतवर्ष के सौभाग्य के गीत देवता भी गाते हैं। देवता लोग भी चाहते हैं कि हमें भारतवर्ष की पवित्र वसुंधरा पर मनुष्य के रूप में जन्म लेने का सौभाग्य मिले, लेकिन उन्हें प्राप्त नहीं हो पाता। और ऐसे इस वसुंधरा पर भगवान ने बार बार अवतार लिए। ध्यान रखना आप कि भारतवर्ष के अतिरिक्त किसी भी देश में भगवान के अवतार नहीं होती। भगवान देवदूत बनकर के आते हैं, पैगंबर बनकर के आते हैं, पुत्र बनकर के आते हैं, यीशु संतान बनकर के आते हैं, लेकिन भगवान खुद अगर कहीं उतर करके उस धरती को माँ कहता है तो वह धरती केवल भारतवर्ष है। भारतवर्ष के ऐसी कोई अलावा धरती नहीं है जिस देश को भगवान ने चूमा हो, जहां पर भगवान ने अपना मस्तक रखा हो। धन्यास्तुते भारत भूमि भागे गायंत देवा किल गीत कहानी। देवता भी इसके गीत गाते हैं भारत वसुंधरा के। नारद जी महाराज कहते हैं कि महाराज, मैंने सोचा कि जिस धरती पर भगवान बार बार अवतार लेकर के जाते हैं, जरा मैं उस धरती पर जाकर के देखूं वहां के लोग कैसे हैं, किस आनंद में हैं। लेकिन जब मैं महाराज पृथ्वी पर गया तो पुष्करम चा प्रयागम चा काशीम गोदावरीम तथा, कहीं भी मैं पृथ्वी के किसी भी कोने पर मुझे सुख और शांति का दर्शन नहीं हुआ।
जिन्हें तीर्थ कहा गया है। ऐसे सृष्टि के देवता ब्रह्मा जी का तीर्थ पुष्कर में वहां भी गया, वहां पर भी मैंने लोगों के जीवन में सुख और शांति नहीं देखी। सनातन धर्म का जो सबसे बड़ा प्रयाग तीर्थराज कहा गया है, तीर्थराज है प्रयागराज जी, क्योंकि गंग कीन थल तीन बड़ेरे, जे किए साधु समाज घनेरे। जिन शहरों के किनारे गंगा जी जाते हैं वो तीर्थ बन गई, लेकिन तीर्थराज प्रयाग तो इतने सौभाग्यशाली हैं कि यहां पर महाराज एक साथ गंगा जमुना सरस्वती जी का विहरण है। अक्षय वटवृक्ष वहां पर विराजमान है। ऐसे तीर्थराज प्रयाग भी मैं गया, लेकिन वहां पर भी मुझे सुख और शांति का दर्शन नहीं हुआ। कली दावा नले नहीं वो साधनम भस्मताम गता, न योगी नैव सिद्धो वा न ज्ञानी सत्क्रियो न रहा। कली दावा नले नाद्यो साधनम भस्मताम। न मैंने किसी को योगी देखा, क्योंकि अशुभ वेश भूषण धरे। संसार में कलयुग में प्राय उसे ही योगी और महात्मा माना जाता है, जाके नख अर्जटा विशाला, सोई प्रसिद्ध तापस कलिकाला, असव वेश भूषण धरे भक्षा भक्ष दिखाए, ते जोगी ते सिद्ध नर प्रकट थे। मुझे कहीं भी सुख और शांति का दर्शन जब नहीं हुआ, मैं हताश हो गया। उस समय मेरे मन में आया कि भगवान का जहां तत्काल में अवतार हुआ है, जो प्रेममयी धारा जमुना जी की जहां से प्रवाहित होती है, ऐसी श्री कृष्ण की नित्य लीला स्थली श्रीमद् वृंदावन धाम जाकर के मैं देखूं कि वृंदावन धाम में क्या स्थिति है। वृंदावन में जाकर के मैंने एक विचित्र दृश्य देखा। वहां पर देखा कि एक युवती रो रही थी और उसके पास में दो बुजुर्ग पड़े हुए थे। उस युवती ने मुझे देख करके आवाज लगाई, भो भो साधो क्षणम तिष्ठ मच्चिंतामपि नाशय, दर्शनम तव लोकस्य सर्वथा घे हरम परम, दर्शनम तव लोकस्य सर्वथा घे हरम परम। ये अद्भुत दृश्य है। श्रीमद् वृंदावन की पवित्रतम भूमि पर साक्षात भक्ति महारानी जी युवती के रूप में बैठी हुई करुण क्रंदन कर रही।
अच्छा, भक्ति रोती कब है? भक्ति तब रोती है जब जिस व्यक्ति के जीवन में भक्ति आ जाए, लेकिन उसके जीवन में ना तो ज्ञान हो और ना वैराग्य हो। क्योंकि हम जिस ईश्वर की उपासना करते हैं, जिन भगवान की हम भक्ति करते हैं, उन भगवान के स्वरूप का ज्ञान हमें होना चाहिए। अगर ज्ञान ही नहीं कि भगवान क्या है, तो आप गोस्वामी तुलसीदास जी लिखते हैं कि जाने बिनु ना होए परती,
जाने बिन ना होए परतीती,
बिनु परतीति होए नहीं प्रीति,
बिन परतीत होए नहीं प्रीति,
प्रीति बिना नहीं भगति दृढ़ाई,
प्रीति बिना नहीं भगति दृढ़ाई।
जिम खगे से जल की चिकना,
जिम खगे जल के चिकनाई,
जाने बिनु ना होए परते,
जाने बिन ना होए परतीती,
बिनु परतीति होए नहीं प्रीति,
बिन परतीती होए नहीं प्रीति।
शास्त्र और पुराणों का ज्ञान नहीं, परमात्मा के स्वरूप का जिससे ज्ञान हो जाए वही वास्तविक ज्ञान है। इसलिए रामायण में आप एक चीज देखोगे कि सबरी बिना पढ़ी लिखी थी, और सबरी के आसपास आश्रमों में रहने वाले जितने महात्मा थे वो सब बड़े विद्वान थे, लेकिन भगवान श्री राम जी ने सबरी को नौदा भक्ति सुनाई। और नौदा भक्ति सुनाने के बाद में क्या बोले भगवान जी? बोले सकल प्रकार भगत दृढ़ तोरे। मैं तो तुम्हें केवल सुना रहा हूं, लेकिन तुमको भक्ति के जितने प्रकार हैं बड़ी दृढ़ता से है तुम्हारे अंदर। तो फिर किसी ने पूछ दिया, जब दृढ़ता से इनके अंदर में नौदा भक्ति है तो फिर आप इनको सुना क्यों रहे हैं? बोले हम तो मुँह इनको करके सुना रहे हैं, लेकिन जो पीछे खड़े हैं ना बड़े बड़े जटा मटाधारी महात्मा, इन्होंने अपने आप को समझ रखा है ये अछूत है, ये छोटी है, निम्न वर्ग की है, इनको सुना रहा हूं मैं भक्ति, तुम्हारे अंदर तो भक्ति पहले से बैठी हुई है। तो ज्ञान ये नहीं है कि तुम्हारे पास में माला कितनी बड़ी है, ज्ञान ये नहीं है कि तुम्हारे पास में कितनी बड़ी जटाएं हैं, ज्ञान ये नहीं है कि तुम्हारे पास में कितने शास्त्रों का ज्ञान है, ज्ञान ये है भगवान को क्या अच्छा लगता है वो तुम्हें ज्ञान हो जाए, वो तुम व्यवहार करो जो भगवान चाहते हैं। भगवान कहते हैं मैं सर्वत्र सभी में व्याप्त हूँ, इसलिए किसी में ऊंच नीच का जो भेदभाव करता है वो ज्ञानी नहीं है। इसलिए पंडिता समदर्शिनाः, जो समदर्शी है वही पंडित। ये ज्ञान की आवश्यकता है। श्रीमद् भागवत का ज्ञान अगर आपको जानना है तो इसका जो श्रीमद् भागवत ज्ञान है इसमें, और ये आप ज्ञान में स्कंद में जाकर के देखना, ज्ञान में स्कंद में भागवत धर्म की स्थापना की गई। धर्म तो होते हैं लेकिन श्रीमद् भागवत का धर्म ही एक अलग है और वो है भागवत धर्म। भागवत मानी होता क्या है? भागवत मानी क्या होता है? कभी कभी लोग जिंदगी गुजर जाती है, यही नहीं जान पाते हैं कि लोग कुछ पूछो कि काय की कथा हो रही है, बोले भगवत गीता जी की, भागवत गीता जी की कथा हो रही है। क्या कहेंगे? भागवत गीता जी की कथा हो रही है। और काय का हो रहा है? बोले गीता पुराण हो रहा है। इसलिए भैया भागवत गीता के साथ में शब्द जो है भगवत है, भगवत गीता, और पुराण के साथ में है भागवत। क्या अंतर हो गया? भा में आ का डंडा लग गया भागवत, यह है भागवत महापुराण। पुराण नहीं है, ये महापुराण है, क्योंकि पुराणा नाम इदम तथा कहा गया है, निम्नगा नाम यथा गंगा। जिस प्रकार से सरिताओं में, नदियों में सबसे ज्यादा पवित्रतम नदी कौन है? अब आप तो दूसरी बात कहोगे, लेकिन हम दूसरी बात बता रहे हैं भागवत जी में जो लिखा है, निम्नगा नाम यथा गंगा। निम्नगा मानी जो ऊपर से नीचे को प्रवाहित हो रही है, निम्नगा नीचे को चली जा रही है, वो है नदियां समुद्र की। तो जितनी भी नदियां हैं उनमें से सबसे निम्नगा नाम यथा गंगा। नर्मदा जी एक विचित्र सरिता है, ये निम्नगा है ही नहीं, क्योंकि सभी नदियां ऊपर से नीचे को प्रवाहित होती हैं और इनका प्रवाह नीचे से ऊपर के लिए है, इसलिए ये ऊपर की ओर जाती हैं, इसलिए नर्मदा जी उनसे एकदम पृथक हैं। सारी नदियों के विवाह हुए हैं, लेकिन नर्मदा जी कन्या हैं। मेकल सुता गोदावरी धन्या, रामचरितमानस में मेकल सुता के रूप में उसको कहा गया है। गंगा जी तो शंकर जी के सर पर सवार हैं और नर्मदा जी शंकर जी से कहती हैं कि आप ज़्यादा थक गए होगे, पता नहीं क्या क्या खाते पीते, आ जाओ हमारी गोद में बैठ जाओ। और उनके नर्मदा का हर एक कंकर कंकर शंकर है। इसलिए वही विचित्र तो बात है, लेकिन पुराण ये कहता है कि निम्नगा नाम यथा गंगा, जिस प्रकार से सरिताओं के बीच में सबसे महान गंगा जी हैं, निम्नगा नाम यथा गंगा, और निम्नगा नाम यथा गंगा देवानाम अच्युतो यथा, जिस प्रकार से देवताओं में भगवान श्री कृष्ण जी सबसे महान देवता हैं, निम्नगा नाम यथा गंगा देवानाम अच्युतो यथा वैष्णवानाम यथा शंभु पुराणानामिदं तथा। पुराणों में श्री भागवत महापुराण सबसे बड़ा पुराण है, इसलिए इसको पुराण नहीं कहते। क्या कहते हैं इसको? महापुराण कहते हैं। श्रीमद् भागवत महापुराण। तो भगवत मानी होता है भगवान और भागवत मानी होता है भगवान के भक्त, अथवा इसलिए इसका नाम भागवत है क्योंकि भगवता प्रोक्तम, भगवान के द्वारा इन भगवान का चरित्र इसके अंदर में समाया हुआ है, इसलिए यह है भागवत है। इसलिए कहने का तात्पर्य यह है कि ऐसी जो श्रीमद् भागवत का ज्ञान ही अद्भुत है, वो ज्ञान, ये जो भक्ति छटपटा रही है, ये जो भक्ति बेचैन है, ये जो भक्ति के पास में अचेतन रूप में पड़े हुए जो बुजुर्ग हैं, ये वो ज्ञान है भागवत ज्ञान। हमारा पुराणों का ज्ञान तो बढ़ गया है, वेदों का ज्ञान तो बढ़ गया है, लेकिन श्रीमद् भागवत का जो भागवत धर्म है वो छत विछत हो गया है। भो भो साधो क्षणं तिष्ठ मच्चिंतामपि नाशय दर्शनम तव लोकस्य सर्वथा घे हरम परम। हे संत सत्पुरुष, आप रुको, ठहरो। संतों की बड़ी महिमा श्रीमद् भागवत में गाई गई है, क्योंकि भगवान को मिलन का यदि कोई माध्यम है तो सत्संग ही है। श्याम तेरे मिलने का सत्संग ही बहाना है,
श्याम तेरे मिलने का सत्संग ही बहाना है।
दुनिया वाले क्या जाने, हाँ दुनिया वाले क्या जाने, मेरा
रिश्ता पुराना है, हाँ दुनिया वाले क्या जाने, हाँ मेरा रिश्ता पुराना है। श्याम तेरे मिलने का।
जय हो।
जंगल में ढूंढा तुझे, मंदिर में पाया है।
ओ जंगल में ढूंढा तुझे, मंदिर में पाया है। ओ
जंगल में ढूंढा तुझे, मंदिर में पाया।
ओ जंगल में ढूंढा तुझे, मंदिर में पाया है।
हाँ,
संतों के हृदय में, ओ संतों के हृदय में मेरे श्याम का ठिकाना है। संतों के हृदय में हाँ मेरे श्याम का ठिकाना है। श्याम तेरे मिलने का। राधे।
मथुरा में ढूंढा तुझे, गोकुल में पाया।
ओ मथुरा में ढूंढा तुझे, गोकुल में पाया है। ओ
मथुरा में ढूंढा तुझे, गोकुल में पाया।
ओ मथुरा में ढूंढा तुझे, गोकुल में पाया है।
हाँ, वृंदावन की गलियों में,
ओ वृंदावन की गलियों में, हाँ मेरे श्याम का ठिकाना है। वृंदावन की गलियों में, हाँ मेरे श्याम का ठिकाना है। श्याम तेरे मिलने का। जय जय।
गंगा में ढूंढा तुझे,
प्रेम की नदिया में, ओ प्रेम की नदिया में, हाँ मेरे श्याम का ठिकाना है। प्रेम की नदिया में, हाँ मेरे श्याम का ठिकाना है। श्याम तेरे मिलने का।
बालों में ढूंढा तुझे, गोपियों में पाया है।
ओ बालों में ढूंढा तुझे, गोपियों में पाया है। ओ
बालों में ढूंढा तुझे, गोपियों में पाया।
ओ बालों में ढूंढा तुझे, गोपियों में पाया है।
हाँ, राधा जी के
हृदय में, ओ राधा जी के हृदय में, हाँ मेरे श्याम का ठिकाना है। राधा जी के हृदय में हाँ मेरे श्याम का ठिकाना है।
श्याम तेरे मिलने
है बहाना है श्याम तेरे मिलने का, सत्संग ही बहाना है। दुनिया वाले क्या जाने हाँ मेरा रिश्ता पुराना है, श्याम तेरे मिलने का।
सत्संग, सत्संग का बड़ा महत्व है। महर्षि नारद जी महाराज से उस भक्ति महारानी ने कहा कि भो भो साधो क्षणम तिष्ठ मच्चिंतामपि नाशय दर्शनम तव लोकस्य सर्वथा हरम परम। महर्षि नारद जी ने पूछा, हे देवी आप कौन हैं? आप कौन हैं और आपके पीछे ये जो नीचे दो पुत्र पड़े हुए हैं, ये बुजुर्ग, ये कौन है? और जब उन्होंने पूछा तो भक्ति महारानी ने अपना परिचय दिया कि अहम भक्तिरिति ख्याता इमौ मे तनयौ मतौ ज्ञान वैराग्य नामानौ काल योगेन जल। मेरा नाम भक्ति है और ये जो मेरे, ये आप देख रहे हैं बुजुर्ग, ये मेरे बाप नहीं है, मेरे बेटे हैं। मैं इनके साथ में परिभ्रमण करते हुए उत्पन्ना द्रवणे साहम वृद्धम कर्नाटके गतम। उत्पन्ना द्रविड़े साहम वृद्धम कर्नाटके गतम। मैं दक्षिण भारत में मैं पैदा हुई। आप देखोगे जितने भी जगतगुरु हुए ना, सब दक्षिण भारत में हुए हैं। भक्ति महारानी की जो उत्पत्ति है वो दक्षिण भारत में है। अपन ये पूर्व भारत में, इधर उत्तर भारत, मध्य भारत, हम लोग मध्य भारत में। लेकिन भक्ति महारानी का मध्य भारत में, इसलिए मध्य प्रदेश। और जो भारत के उत्तर तरफ में है उत्तर प्रदेश, जो दक्षिण तरफ में है दक्षिण तरफ के हैं वो जो उधर के प्रदेश हैं, तमिलनाडु आदि, कर्नाटक आदि। तो उत्पन्ना द्रविड़े, द्रविड़ देश में मैं पैदा हुई। उत्पन्ना द्रविड़े साहम वृद्धम कर्नाटके गता।
और कर्नाटक में जाकर के मैं वृद्ध हो गई। क्वचित क्वचन महाराष्ट्र गुर्जरे जीर्णताम गतम, और मैं फिर महाराष्ट्र में जाकर के कुछ कुछ रह गई और गुजरात में जाकर के जीर्णता को प्राप्त हो गई। आज आप देखोगे कि गुजरात में बहुत भक्त होते हैं, बड़े एक से एक संत हुए, बड़े बड़े विद्वान हैं वहां पर, और बहुत बड़े बड़े दानी हैं। हम अमेरिका में जाते हैं, बड़े बड़े मंदिर हैं वहां पर, कथाएं होती हैं। तो विदेश में किसी भी देश में जाओ, नंबर 1 पर गुजराती होते हैं और नंबर 2 पर साउथ इंडियन और फिर नंबर 3 पर पंजाबी, और उसके अपन तो चौथे नंबर पर आते हैं। लेकिन उस समय श्रीमद् भागवत में लिखा है गुर्जरे जीर्णताम गतम, गुजरात में भक्ति जीर्ण हो गई। और उसका कारण है सचमुच में गुजरात में जो भक्ति थी उतनी प्रवणता को नहीं थी, लेकिन जब वहां संतों का प्रादुर्भाव हुआ है, एक संत जब आता है तो अपने कुल के कलंक को नष्ट कर देता है, देश की मर्यादा को बढ़ा देता है और भक्ति का विस्तार कर देता है। तो नरसिंह मेहता जैसे संतों का जब शुभागमन होता है वहां पर, ऐसे संतों के शुभागमन होने से, नामदेव जैसे संतों के शुभागमन होने से गुजरात की पवित्र धरती पर भक्ति का विस्तार होता है। इसलिए आज भक्ति का विस्तार वहां दिखलाई पड़ता है। तो भक्ति महारानी जी अपनी चिंता व्यथा को रोते हुए नारद जी से कहते हैं कि मैं गुजरात में जीर्णता को जब प्राप्त हो गई तो मैंने सोचा कि पुनः अपने को स्वस्थ कैसे करूं, और इस प्रकार से मैं परिभ्रमण करते हुए मैं भगवान श्री कृष्ण जी की लीला भूमि श्रीमद् वृंदावन धाम में आई। और वृंदावन में आकर के क्या देख रही हूं कि ज्यों ही मैंने यहां पर प्रवेश किया तो मेरी भक्ति तो मैं तो तरुण हो गई, जो जीर्ण शीर्ण हो गई थी वो क्या हो गया, मैं तरुण हो गई। लेकिन मेरे जो बेटे हैं ज्ञान और वैराग्य, ये बुजुर्ग होकर के यहां पर पड़ गए, वृद्ध हो गए। इसका मतलब है कि जो लोग समझते हैं केवल भक्ति से कल्याण हो जाएगा, भक्ति में भी ज्ञान की आवश्यकता है। भगवान का स्वभाव कैसा है, भगवान का प्रभाव कैसा है, भगवान को क्या अच्छा लगता है, क्या अच्छा नहीं लगता है, इस चीज का ज्ञान रहना चाहिए। छह चीजें शरणागति में होती हैं। अनुकूल से संकल्पा, परमात्मा के अनुकूल बनने का संकल्प करें। प्रातकूल से वर्जनम, और परमात्मा को जो अच्छा न लगता हो उसको विवर्जित अपने जीवन से हटाएं। भगवान को जो कपड़े अच्छे लगते हैं वैसे कपड़े पहने, भगवान को जैसा भोजन अच्छा लगता है वैसा भोजन करें।
क्योंकि जैसा खाओगे अन्न वैसा बनेगा मन, और जैसा पियोगे पानी वैसी बोलोगे वाणी। इसलिए जीवन में साधना में भोजन की शुद्धि सबसे नंबर 1 पर है। श्रीमद् वृंदावन धाम की भूमि पर आकर के ज्ञान और वैराग्य वृद्ध होकर के गिर पड़े। नारद जी महाराज ने भक्ति की महिमा को बताते हुए कहा कि आप तो बड़ी महान हैं, भक्ति के लिए तो बड़े बड़े योगी तरसते हैं कि भगवान की भक्ति मिल जाए। यत् फलम नास्ति तपसा ना योगेन समाधिना तत्फलम लभते सम्यक कलौ केशव कीर्तना। भक्ति महारानी जी कहती हैं कि श्रीमद् वृंदावन धाम की पवित्र पावन भूमि में आकर के भक्ति तरुण हो गई। वृंदावनम पुनः प्राप्य नवीनेव स्वरूपिणी जाता हम युवती सम्यक प्रेष्ठ रूपा तु सांप्रदम। श्रीमद् वृंदावन धाम की पवित्र पावन भूमि पर जाने में मैं तरुण हो गई। भक्ति वृंदावन आप जाओ तो अगर आपको भगवान की कथा में भजन होता हो और नृत्य करना ना आता हो तो आप वृंदावन चले जाओ। कुछ दिन आप वृंदावन रह लो तो वहां अपने आप आप नाचना सीख जाओगे, क्योंकि भगवान का वहां का देवता ही नाचने वाला है। इसलिए जो वहां पर रहता है सब नाचना सीख जाते हैं। वृंदावन की बड़ी महिमा है। इसलिए वृंदावन की पवित्र पावन भूमि पर निश्चित रूप से हमें कभी ना कभी समय निकाल करके जाना चाहिए, क्योंकि भक्ति महारानी जी भी वृंदावन धाम की महिमा को गा रही हैं। मैं होली पर तो मैं बराबर वहीं रहता हूं, आप आइए, बड़ा आनंद करेंगे। और ऐसी दिव्यतम पवित्रतम भूमि पर, श्रीमद् वृंदावन धाम की भूमि पर अगर आपको भक्ति नहीं भी है तो भक्ति का आगमन हो जाएगा। इसलिए संतों ने कहा है, चलो रे मन श्री वृंदावन धाम, रटेंगे राधे राधे श्याम, मिलेंगे कुंज
बिहारी ओढ़ के कांवर कारी, ओ मिलेंगे बांके बिहारी, ओढ़ के कांवर कारी।
ओढ़ के कांवर।
अरे मने चल वृंदावन धाम, रटेंगे राधे राधे नाम, मिलेंगे बिहारी ओढ़ के कामर कारी, ओ मिलेंगे बांके बिहारी ओढ़ के कामर कारी। जय हो। प्रात होत श्री यमुना जी में नहावेंगे, प्रात होत श्री यमुना जी में नहावेंगे, परिक्रमा कर जीवन सफल बनावेंगे, परिक्रमा कर जीवन सफल बनावेंगे। होए सबे मन के पूर्ण काम, होए सब मन के पूर्ण काम, रटेंगे राधे राधे नाम, मिलेंगे कुंज बिहारी कामरकारी, ओ मिलेंगे कुंज बिहारी ओढ़ के कामरकारी। जय हो, जय हो। हाँ दूर दूर से नर नारी यहाँ आवे हैं, दूर दूर से नर नारी
आवे,
अक्षय तीज पे दरस चरण के पावे हैं, अक्षय तीज पे दरस चरण के पावे हैं। अरे मिटे जाए सभी गुमान, अरे मिटे जाए सभी गुमान, रटेंगे राधे राधे राम, मिलेंगे कुंज बिहारी, ओढ़ के कामर कारी, ओ मिलेंगे बांके बिहारी, ओढ़ के कामर कारी। राधे जय जय। हाल रख नंद सबई मन फूला है, रख रख आनंद सबई मन फूला है, हरियाली तीजन पे झूले झूला है, हरियाली तीजन पे झूले झूला है। उमड़ पड़े दूर दूर के गाँव, उमड़ पड़े दूर दूर के राधे राधे राम, मिलेंगे कुंज बिहारी, ओढ़ के कामर कारी, ओ मिलेंगे बांके बिहारी, ओढ़ के कामर कारी। जय हो। अरे हो साल में एक बार जहाँ मंगला है, हो साल में एक बार जहाँ मंगला है, गर्मिन में नित्य बने फूल के बंगला है, गर्मी में हो नित्य बने फूल के बंगला है। मिले यहाँ तो श्यामा श्याम, मिले यहाँ तो श्यामा श्याम, रटेंगे राधे राधे राम, मिलेंगे कुंज बिहारी, ओढ़ के कामरकारी, ओ मिलेंगे बांके बिहारी ओढ़ के कामरकारी। सब नामन में प्यारो श्री राधा नाम है, सब नामन में प्यारो श्री राधा नाम है, सब धामन में प्यारो वृंदावन धाम है, सब धामन में प्यारो वृंदावन धाम है। अरे क्यों भटके ठाव ही ठाव, अरे क्यों भटके ठाव ही ठाव, रटते राधे राधे राम, मिलेंगे कुंज बिहारी ओढ़ के कामरकारी, ओ मिलेंगे कुंज बिहारी ओढ़ के कामरकारी। अरे मने चल वृंदावन धाम, अरे मने चल वृंदावन धाम, ओ रटेंगे राधे राधे राम, मिलेंगे कुंज बिहारी ओढ़ के कामरकारी, हाँ मिलेंगे बांके बिहारी ओढ़ के कामरकारी, ओ मिलेंगे कुंज बिहारी ओढ़ के कामरकारी, हाँ मिलेंगे कुंज बिहारी ओढ़ के कामरकारी।
यत्फलं नास्ति तपसा न योगेन समाधिना तत्फलं लभते सम्यक कलौ केशव कीर्तिनाथ। महर्षि नारद जी ने भक्ति महारानी का महात्मा उनको बताया कि हे भक्ति महारानी जी, त्वया हूतस्तु गोविंदम याति नीच गृहेष्वपि। भक्ति महारानी जी, आप अधीर क्यों होती हैं? आप तो इतनी महान हैं कि यदि नीच प्राणी के जीवन में भी आपकी भगवान की भक्ति आ जाती है तो भगवान उसके भी घर में आते हैं।
तया हुतस्तु भगवानपि याति नीच गृहेष्वपि। इसलिए आपको चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। व्रता खेदय सेवाले, और उसके बाद में अहो चिंता त्रोकथम श्री कृष्ण चरणाम भोजम स्मर दुखम गमिष्यति। श्री कृष्ण के पादारविंदों को स्मरण करो, तुम्हारे सारे कष्टों की निवृत्ति हो जाएगी। महर्षि नारद जी ने भक्ति महारानी के सामने एक संकल्प लिया कि यदि मैं ब्रह्मा का पुत्र नारद हूं तो मैं आपको ये वचन देता हूं कि मैं आपको करीना सदृशों को भी मैं घर घर में जा करके, कलयुग के प्रत्येक घर में जाकर के मैं आपके भगवान की भक्ति की स्थापना मैं कर दूंगा। गृहे गृहे स्थापयिष्यामि इतने सत्यम बचाऊंगा, मैं घर घर में आपकी स्थापना करूंगा, ये मेरा सत्य वचन है। और इसलिए उन्होंने जब इस बात को कहा, कलिना सदृशा कोपी युगो नास्ति वरानने तस्मिन् त्वां स्थापयिष्यामि लोके लोके गृहे गृहे। हर एक जगह पर मैं आपकी गेहे गेहे जने जने हर एक जगह पर मैं आपकी स्थापना कर दूंगा। इस पर भक्ति महारानी जी बड़ी प्रसन्न हुई हैं और उन्होंने ना अहो नारद धन्योसी प्रीतिस्ते मयि निश्चला ना कदाचित विमुंचामि चित्ते स्थास्यामि सर्वदा। नारद, मैं आपको वचन देती हूँ कि मैं कभी भी आपको आपका त्याग नहीं करूंगी। इसलिए आप रामचरितमानस में देखते हो कि जब माया उनको नचाती है तो भी भक्ति महारानी जी आकर के एक चौपाई से उनका काम बना देती हैं और नारद जी की जीभ पर बैठती हैं। नारद जी महाराज बोल जाते हैं और कहते हैं जय विधिनाथ होए हित मोरा, करहु सुबेग दास में थोरा। और नारद जी की बिगड़ी हुई बात भी बन जाती है, संभल जाती है। महर्षि नारद जी महाराज प्रयत्न करते हैं कि ज्ञान और वैराग्य को स्वस्थ किया जाए और उसके लिए वो क्या करते हैं, मुखम संयोज्य करणान्ते शब्द मुच्चैः समुच्चरण। महर्षि नारद जी ज्ञान और वैराग्य जो सुसुप्त होकर के पड़े हुए थे, उनके कान में मुंह लगा करके बार बार उनको ज्ञान कराते, शब्द मुच्चैः समुच्चरण ज्ञानम प्रबुद्धताम शीघ्रम रे वैराग्य प्रबुद्धतम। अरे ज्ञान, ए वैराग्य जरा उठ तो जाओ। और वेद वेदांत घोषैश्च गीता पाठम मुहुर्मुहु, वेद वेदांत और गीता के बार बार पाठ करके, गीता जी का पाठ सुनकर वेदांत के तत्व में प्रवचनों को श्रवण करने से यद्यपि वो ज्ञान वैराग्यों को थोड़ी तरुणाई सी आई, जमाई ली, उठ के बैठे, लेकिन नारद जी ज्यों ही हटे त्यों ही वो फिर सो गए। जैसे कि माँ बच्चे को जगाती है और बच्चा, माँ ज्यों ही कमरे से बाहर निकली बच्चा फिर पलंग पर सो जाता है, उसी तरह से नारद जी की चेतना देने पर ज्ञान वैराग्य में थोड़ी चेतना आई और ज्यों ही नारद जी अलग हटे वो फिर उसी पर सो गए।
नारद जी को बड़ी निराशा हुई कि जिन ज्ञान और वैराग्य का अंधकार मोह मोह निशा सब सो बनहारा, भगवत गीता से नहीं जा रही है। वेद वेदांत घोषिष्य गीता पाठम मुहुर मुहु, गीता जी का बार बार पाठ किया उन्होंने, तो चिंतित हो गए कि क्या होगा। और उसी समय पर उन्होंने सूर्य भगवान की गायत्री को याद किया। गायत्री का मंत्र जाप करते हुए सूर्य भगवान को जब स्मरण किया तो आकाशवाणी हुई कि नारद जी आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। व्योम वाणी तथैवाभून मारिषे खिद्यतामिति उद्यमः सफलस्तेयं भविष्यति न संशय। नारद जी आपको चिंता करने की जरूरत नहीं, आपका जो उद्यम जो प्रयत्न है वो आपका व्यर्थ नहीं होगा। उद्यम सफलस्तेयं भविष्यति न संशय, आपका उद्यम सफल होगा। इसके लिए सत्कर्म तुम समाचरो, आप सत्कर्म करो। अच्छा, ये सत्कर्म क्या है, कौन सा सत्कर्म करें? तो उन्होंने कहा इसका ज्ञान आपको संत लोग कराएंगे। ध्यान रखना, आप कितने भी वेदों को पढ़ लें, शास्त्रों को पढ़ लें, कितने भी आप तपस्या साधना कर लें, लेकिन वास्तविक तत्व ज्ञान की प्राप्ति बगैर संतों की कृपा के संभव नहीं है। इसलिए बिन गुरु होए न ज्ञान, ग्रंथ उल्टा के देख ले। सत्संगत की बात की, क्योंकि जब बहुकाल करिए सत्संगा, तब ही होए सब संशय भंगा।
जब बहु काल करिए सतसंगा, तब ही होए सब संशय भंगा।
जब बहुकाल संतन संग बैठ बैठ राम रस पीजिए, संतों के बीच में बैठ करके सत्संग कीजिए। तो महाराज महर्षि नारद जी महाराज फिर संतों से मिलने के लिए गए और बड़े बड़े अमलात्मा विमलात्मा योगी जति संत जितने जितने मिले नारद जी सबके पास में गए, सबसे पूछा कि सत्कर्म क्या है। किसी ने ये सुनाया, किसी ने ये सुनाया, और किसी ने कहा नारद जैसे ज्ञानी जो ब्रह्मपुत्र नारद हैं, ब्रह्मा जी के पुत्र हैं, इन्हें जिस चीज का ज्ञान नहीं उसका ज्ञान हमें क्या होगा। नारद शब्द का अर्थ होता है नारम ददाति स नारदः, जो दिन रात ज्ञान का ही वितरण करता रहता हो, उस नारद जी को अगर ज्ञान नहीं है कि सत्कर्म में क्या है तो हमें क्या मालूम होगा। कितने महात्मा तो नारद जी को आते हुए देख करके मौनी बन जाते, नहीं नहीं हम बाद में भेजेंगे, हम बोलते ही नहीं।
और कितने भाग खड़े होते, उंगली में कान डाल करके बाबा हमको भी परेशान करेंगे, प्रश्न पूछेंगे। और उसके बाद में नारद जी बड़े बेचैन हुए, सनकादि सिद्धों से उनके भेंट हुई। तो नारद जी कहते हैं कि इसलिए मैं आज आपको खोजते हुए उत्तरांचल की पवित्र भूमि पर मैं जा रहा था, अब आपका दर्शन हो गया। सनकादि सिद्धों ने नारद जी को बड़ी दिव्यतम श्रीमद् भागवत ज्ञान का महत्व बताया है। सनकादि सिद्धों ने महर्षि नारद जी से कहा कि इसके लिए जो ज्ञान है और जिसके द्वारा तुम्हें इसकी निवृत्ति होती है, मां चिंताम कुरु देवर से हर्षम चित्ते समावाह उपाया सुख साध्योत्र वर्तते पूर्व एव ही। ये जो सत्कर्म बताया गया है इसके लिए कोई तुम्हें नया प्रयत्न करने के लिए जरूरत नहीं है, ये पहले से ही उपाय ठाकुर जी देकर के गए हैं, इसलिए कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। और फिर उन्होंने कहा है कि उसका सार तत्व क्या है, तो कहते हैं सत्कर्म सूचको नूनम ज्ञान यज्ञ स्मृति बुधि ही। सत्कर्म सूचक जो है वो श्रीमद् भागवत ज्ञान महायज्ञ ही है, इसके अतिरिक्त कुछ और भी नहीं है। इसलिए श्रीमद् भागवतालापः शतगीता सुखादि भी, ये वही श्रीमद् भागवत महापुराण जिसको शुकाचार्य जैसे आचार्यों ने निर्मित मति के साथ में, अवच्छिन्न मति के साथ में जिसका गान किया है, ये वही है। नारद जी ने कहा कि जिनका अज्ञान वेद वेदांत गीता से नहीं हो चुका, तो क्या वेदों से भी बढ़कर के श्रीमद् भागवत महापुराण है? वेद और महाभारत से तो कुछ भी नहीं है, क्योंकि वेद तो सर्वोपरि है और महाभारत को पांचवा वेद कहा जाता है। तो क्या भागवत वेद से भी आगे? क्या श्रीमद् भागवत महापुराण महाभारत से भी आगे है? तो कहा हाँ। कैसे? कहा वेदोपनिषदाम सारा जाता भागवती कथा अत्युत्तमा ततो भाति पृथक भूता फलाकृति। श्रीमद् भागवत महापुराण है क्या? कहा वेदोपनिषदाम सारा जाता भागवती कथा। श्रीमद् भागवत की कथा जो है वेद और उपनिषदों का सार है। सार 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 को गहे रहे और थोता दे उड़ाए। ये सार है वेदोपनिषदाम सारा जाता भागवती कथा। श्रीमद् भागवत की कथा वेदों उपनिषदों वेदांत आदि का सार है।
जैसे आम के वृक्ष को देखो, जो फल होता है, आम का फल तो आपने सुना है ना, देखा भी होगा, खाया भी होगा, है ना। आम को फलों का राजा कहते हैं। का राजा क्यों कहते हैं बताओ? आपने खाया है तो बताओ क्यों कहते हैं? फलों का राजा इसलिए है कि केला को एक बार मुख में खा लो और फिर मुख से निकल जाए तो दोबारा मुख में रखने की इच्छा नहीं होती। और आम की गुठली को कितने बार आप मुख में रखते हो? इसलिए जो है ये फलों का राजा है। वेदोपनिषदाम सारा जाता, लेकिन वो आम का फल, परिपक्व फल, वो फल आता कहां से है? आम के पेड़ से। तो आम के पेड़ का ही तो रस वो है। तो आप कभी उसकी छाल चबा के देखो कितनी मीठी होती है। आप कभी पत्ती खा करके देखना कितना स्वाद आता है उसमें। ना हो तो छोटी अमी खा लेना, एकदम छोटी छोटी हो वो। इसलिए ये जो है ना श्रीमद् भागवत, यद्यपि वो रस आम से ही आया है, आम से ही वो फल में रस आता है, वृक्ष से ही, लेकिन जब तक वो वृक्ष का रस एक फल के रूप में वृक्ष से पृथक नहीं हो जाता तब तक उसका आनंद नहीं आता है। गन्ने के अंदर में ही रस है, लेकिन गन्ने की बात अलग है और उसका जब रस निकल आता है तो उस अलग बात हो जाती है। इसलिए अत्युत्तमा ततो भाति पृथक भूता फलाकृति ही। उसी वृक्ष में, डालियों में, पत्तों में वो स्वाद नहीं होता, लेकिन जब वो रस फल के रूप में अलग आ जाता है तब उसका स्वाद अलग बढ़ जाता है। इसलिए वेदों में वो बात है, लेकिन वेदों से ये जो भागवत महापुराण है ये क्या है? बोले परिपक्व फल है। निगम कल्प तरोर गलितम फलम। और कहते हैं सुखदेव जी महाराज एक बार श्री कृष्ण शरणम मम का संकीर्तन करते हुए वेद रूपी कल्पतरु के नीचे पहुंच गए। वेद रूपी कल्पतरु ने सुखते हुए देखा तो वेद प्रसन्न हो गए, क्योंकि जो वीतरागी होता है, जो त्यागी होता है, जिसके जीवन में कोई कामना नहीं होती है, ऐसे संतों के शुभागमन की प्रतीक्षा तीर्थ भी करते हैं। भलापन ते हरि भजे और जगते रहे उदास। बालापन ते हरि भजे और जगते रहे उदास, तो तीरथ हूँ आशा करें कब आवे हरिदास, कब आवे हरिदास। जो बचपन में ही गृह परिवार का परित्याग कर देते हैं, भगवत शरणागति ले लेते हैं, मन की कामनाएं जिन्होंने नष्ट कर दी हैं, वीतरागी हो जाते हैं, ऐसे संत सत्पुरुषों के आगमन की प्रतीक्षा तीर्थ भी करते हैं। महर्षि नारद जी कहते हैं तीर्थी कुर्वन्ति तीर्थानि, ऐसे संतों के चरण तीर्थ कहलाते हैं और वो तीर्थ को भी तीर्थ बना देते हैं, पवित्र कर देते हैं, पावन कर देते हैं। इसलिए प्राचीन काल की परंपरा रही है कि संत आते थे तो लाइन लगा देते थे लोग कि हमारे घर पधारो, हमारे घर पधारो। नानक साहब जी ने लिखा है गुरु ग्रंथ साहब में कि जिन घर संत न जाइया और ता घट मर घट जान। जिन गांवों में संत सत्पुरुष नहीं पधारते वो मरघट के समान है, घर अवसान जन परिजन भूता। और मुझ दास के ऊपर तो नर्मदा जी की बड़ी कृपा है कि वो वर्ष में 5-6 बार तो कम से कम अपने किनारे बुलाई जाती हैं, बुला ही लेती हैं कि कथा सुना जाओ और स्नान कर जाओ। किसी न किसी बहाने कभी बांद्राबान आते हैं, कभी होशंगाबाद आते हैं, कभी इधर आते हैं, कभी उधर जाते हैं, कभी काजल खेड़ी से अभी कथा करके आ रहे हैं। नर्मदा जयंती में हमें पता ही नहीं चलता, जब कथा शुरू हो जाती है तब पता लगता है नर्मदा जयंती भी अभी बीच में, और नर्मदा जी का निमंत्रण आ जाता है और पहुंच जाते हैं। हाँ, तो कहने का तात्पर्य यह है कि और एक और बड़ी कृपा कि एक बार मैंने ठीकरी में कथा की, यहाँ पर ठीकरी के लोग भक्त लोग आए हुए हैं, ठीकरी में कथा की तो कहाँ पर बैठ करके कथा की? रामदेवरा जी का जो चबूतरा उनका जो बना हुआ, उसी पर वही हमारा व्यासपीठ थी और उसी पर बैठ करके कथा की। उसके बाद में हम राजस्थान गए, आलवार में, वहां जब कथा की तो हमने कहा कि ये मंदिर किसका है? बोले ये बाबा रामदेव जी का मंदिर है। तो हमने तब भी कोई ध्यान नहीं दिया। उसके बाद में एक तीसरी कथा हुई बुधवाड़ा में, तो बुधवाड़ा में जहां यज्ञ हो रहा था, मंच बना हुआ था, पूछा ये बगल में किनका समाधि है? बोले रामदेव बाबा का। और उसके बाद में चौथी कथा हुई शमशाबाद, तो पता लगा कि वो उन्हीं की स्थापना हो रही थी। और उसी तब मुझे पता लगा कि हमारी कथा को सुनते हैं देवता। और यहाँ बगल में किधर है, ये देखिए सामने बैठ करके कथा सुन रहे हैं।
तब मुझे पता लगा कि ये उनको हमारी कथा आशीर्वाद देते हैं और कहते हैं आओ हमारे दरवाजे पर बैठ करके कथा सुनाओ। एक तो कथा हो, आज परिक्रमा, आज अपनी जो कलश यात्रा उठी, कहाँ से उठी? नर्मदा जी से आप कलश लेकर के आए। कितनी सौभाग्य की बात। कलश में क्या होता है, जिस पवित्र तीर्थ से आप जल लेकर के चलते हो वो तीर्थ आपके साथ में चल चल के वहां जो ही हम अच्छी बात कहेंगे त्यों ही वो बोलना शुरू करेंगे। अभी आप देखना कुछ दिन बाद नाच भी करना शुरू कर देंगे, कीर्तन होगा और नृत्य करना शुरू करेंगे। अभी हम जब कहा ना सनकादि सिद्धों ने भागवत का महात्म बताया तो उन्होंने बोलना शुरू कर दिया कि हाँ सही बात है, क्योंकि शुकाचार्य जी का नाम आ गया उसमें। इसलिए कथा अलौकिक सुनहि जे प्राणी, नहीं आचार्य करें अस जाने। लेकिन जिंदगी जब तक रहेगी फुर्सत ना होगी काम से, कुछ निकालो, कुछ समय ऐसा निकालो प्रेम कर लो राम से। कहा महाराज हम सुबह से निकल गए थे, खाना तक तो खाया नहीं, वो यात्रा में लगे रहे, और हम कैसे आ गए बोलो? हम भी बाली भोग करके आ गए, यहाँ पर आपके बीच में बैठ गए, वहां गए, वहां से आकर के इधर बैठ गए और कथा शुरू हो गई। तो नर्मदा मैया देखती हैं, भगवान कृष्ण जी देखते हैं कि देखें एक आध दिन का एक कथा के लिए भोजन भी छोड़ सकते हैं कि नहीं छोड़ सकते हैं। तो पता लग गया कितने लोग बीच में उठ के गए, कितने लोग वहीं से चले गए, कितने लोग वहीं से चले गए। बोले आज तो पहली दिन है। तो रेलवे स्टेशन पर आप जाना, सोचना कि अभी तो ट्रेन चली ही है, अभी क्या बैठना, जब फास्ट हो जाए तब चलना फिर। इसलिए ट्रेन में तो तभी बैठा जाता है ट्रेन जब खड़ी हो, शुरुआत हो। क्योंकि ये जो अपने हाथ, इनको देखना कभी इनमें रेखाएं पड़ी हुई हैं, ये हाथ तुमसे कहते हैं कि अरे कभी आकर के भगवान की कथा में भी बैठ करके ताली बजा लो, कीर्तन कर लो, भगवान के उसमें बैठ जाओ। जिंदगी जब तक रहेगी फुर्सत, ये चूल्हा चक्की तीन बात याद रही, नून तेल लकड़ी, ये तो कभी भी खत्म होने वाला नहीं है। इसलिए इतने अब ये 7 दिन में पहला दिन तो चला, 6 ही दिन रह गए। अब 6 दिन में भी खूब बुला लो अपने मेहमान, मेहमानों को बुलाना चाहिए, मैं कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन मेहमानों से भी कह दो, और मेहमान भी यहाँ पर बैठे होंगे वो भी सुन लो, कह दो भैया भोजन छूट जाए तो छूट जाए, लेकिन कथा में महाराज जी पक्के हैं, बिल्कुल समझ लेना। यहाँ 12 बजे कथा हरिप्रिया दासी जी की, आज उनकी कथा ही नहीं हो पाई क्योंकि विलंब हो गया। मानस मंदाकिनी जी आपको राम कथा भी सुनाएंगी, तो यहाँ तो भागवत कथा के साथ साथ में आपको दो दो, आप शुरू में आ जाओ राम कथा सुन लो, और राम कथा के बाद में भागवत कथा सुनो।
कितनी अच्छी वृंदावन की पवित्र भूमि पर, नहीं तो ऐसे विद्वानों को बुलाओ तो तमाम पत्र लिखने पड़ते हैं, पहुंचने पड़ते हैं। हाँ जी, तो कहने का तात्पर्य है कि जिंदगी का, जीवन का सौभाग्य अगर लेना है तो आप 12 बजे तक दिन रात चूल्हा चक्की में हाथ आपके चले लगे रहते हैं, इसलिए ये समय आप निकाल करके कथा सुनो। सबको 11 बजे तक खिला पिला करके 12:30 11:30 बजे तक आपको जो भी अपना श्रृंगार करना हो सब कर लो। रात ही में अपनी साड़ी निकाल के धर दिया करो कि कल कौन सी साड़ी पहन के जाएं, क्योंकि बगल की बहनें देखेंगी। हाँ, कितनी बहनें बगल में बैठ करके फिर ऐसे कथा करेंगे महाराज जी, और वो ऐसे ऐसे दूसरे की साड़ी पकड़, बहन कुछ नहीं, ये पूछ रहे थे भोपाल ही से आई है कि तुमने ही बाबा से बुला ली, होशंगाबाद से आई है। रहेंगे कथा में। सती जी देखो रामचरितमानस में कथा सुनने के लिए गई, कथा सुनी नहीं, परिणाम यह हुआ कि भगवान सामने आए, भगवान को नहीं पहचान पाई। सीता जी का रूप धारण करके परीक्षा लेने गई, भगवान ने उनका त्याग कर दिया। इसलिए कथा श्रवण करना भक्ति का सबसे पहला धर्म है। प्रथम भगति संतन कर संगा, दूसर रतिमम कथा प्रसंगा। संतों का संग करो तो आप आएंगे तो संत ही तो हम बैठे हैं, संत संग हो ही रहा है और कथा आपको मिल रही है और गुरुपद पंकज से सारी भक्तियां यहाँ पर मिल जाएंगी। इसलिए आज का दिन गया सो गया, अब कल ये चूक ना होने पाए कि पहले से आकर के कथा में बैठ जाना। आज कलश यात्रा हो गई और वो मार्केट बाजार के चक्कर में मत पड़ना कि अब ये ले आए वो ले आए, फलाना ढिलाना ढिकाना, बरेली का झुमका मत लाना। अभी तो कथा सुनना है आपको, आराम से कथा सुनना बैठ करके। सो कहने का तात्पर्य महाराज की अत्युत्तमा तत्व भाति पृथक भूता फलाकृति, श्रीमद् भागवत कथा का परिपक्व फल है। निगम कल्प तरोर गलितम फलम, तो एक तो आम का फल हो और पका हुआ फल हो और वो भी कोयलिया आम हो। कोयलिया जानते हो किसको कहते हैं? जिसमें तोते ने चोंच मार दी उसे कोयलिया कहते हैं। बचपन में अपन भी खूब बगीचों में घूमते थे, गांव में ही जन्म हुआ था। और जिसमें चोंच का काला सा चंद देखे वो पक्का मीठा होता था, इसमें कोई संदेह नहीं है। अब आप लोगों को पेड़ों के पके हुए फल मुश्किल ही से मिलते होंगे, आप लोग गांव के हैं तो मिल जाते होंगे, हो सकता है धोखे से, नहीं तो वो जो क्या रख रख करके पकाए जाते हैं वैसे जहर वाले, हाँ वो वाले फल मिलते हैं आप लोगों को। अगर बिना धोए खाए तो फल का तत्काल फल मिल जाएगा, क्योंकि जहर ऊपर ही रखा रहता है, इसलिए कोई भी फल खाना तो धो करके खाना।
इसलिए कहने का परिपक्व फल। हम लोगों ने वो बगीचे में चले जाते थे, सुबह उठ करके देखते थे और फिर जिसमें कोयल या चन्नो और गुलेल से तोड़ लेते थे। चढ़ना भी आता था हमको बचपन में पेड़ में। तो जिसमें कोयल का चिन्ह हो निश्चित रूप से वो फल मीठा होता था। तो श्रीमद् भागवत महापुराण फल है। कैसा फल है? बोले पका हुआ फल है। इसकी विशेषता क्या है? का एक कोयलिया है। कैसे? कहते हैं क्योंकि सुखदेव जैसे सत्पुरुष ने इसको गाया है, सुखदेव जी के मुख से ये कथा निकली है, इसलिए। और सुखदेव जी की विशेषता क्या है? कायम प्रव्रजंतमनुपेतमपेत कृत्यम द्वैपायनो विरह कातरु आजहावो पुत्रेति तन्मया। जो बचपन में जब वो पैदा हुए ना महाराज, जब पैदा हुए नए नए बैठी रही। जब वो बच्चा पैदा होता है तो माताएं तमाम दासियां बैठती हैं ना, बच्चे को निकालती हैं, साफ करती हैं, उनकी क्या नाड़ी उसको काटती हैं, क्या क्या करती। सुखदेव जी महाराज जब पैदा होने वाले थे तो वेदव्यास जी महाराज ने क्या किया? वेदव्यास जी महाराज ने वहां पर लोगों को बैठा दिया कि आप बच्चा ज्यों ही पैदा हो घंटी बजा देना। थाली होती थी, घंटी घर में होती नहीं थी, तो थाली लेके बैठा दिया, क्या चम्मच से इसको बजा देना। किस लिए? कहा ज्यों ही बच्चा पैदा होगा तो उसी समय लिख लेंगे कि कितने बजे, कितने मिनट पर, कितने सेकंड पर बच्चे का जन्म हुआ। क्योंकि जब तक तुम जाके बताओगे 4-5 सेकंड ज्यादा हो जाएंगे, उतने में पता नहीं कितने बच्चे पैदा धरती में हो जाते हैं। अब आजकल तो बच्चे हॉस्पिटल में पैदा होते और वो जो नर्सें होती हैं वो टाइम लिखती हैं और वो भूल जाते हैं, कहते हैं भैया क्या, अरे लिख दो ऐसे लगभग 4:30 के आसपास हुआ होगा, वो भले ही 3 बजे हुआ हो, बताना पड़ेगा, बोले 4:30 के आसपास, कुछ भी लिख दो, 4 बजे लिख दो, 2 मिनट लिख दो, कुछ भी लिख दो। श्री वेदव्यास जी महाराज ने उन माताओं से कहा कि जो ही बच्चे का जन्म हो घंटी बजाना। इधर महाराज घंटी तो नहीं बजी, माताओं की चिल्लाने की आवाज आई। वेदव्यास जी ने कहा घंटी क्यों नहीं बजाई? बोले घंटी काय के लिए बजाएं? सुखदेव जी महाराज जब जन्मे तो 12 वर्ष के जन्मे, और जन्मने के साथ में ही जो ही माताएं नयन उनको जब काटने के लिए पकड़ करके वो नाड़ी छेदन करते उसके लिए बड़ी का अपसरत हूं, मुझे छूना मत। और उन्होंने क्या किया कि माँ जो लेटी हुई थी उसको देखा भी नहीं कि वो कराए रही होगी, बच्चे का जन्म हुआ है, उसका दर्द होगा, लेकिन उन्होंने अपने हाथ से ही उस नाड़ी को काट दिया। और उसके बाद में अपने हाथ में जैसे अपने पानी कभी कुएं से खींचा, कुएं से पानी खींचते हो तो रस्सी कैसे लेके आते हो फिर घर, अपने हाथ में लपेट लेते ऐसे। ऐसे उन्होंने अपनी जो नाड़ी थी वो अपने हाथ में ऐसे ऐसे लपेट ली और चल दिए, नंग धड़ंग चले जा रहे हैं।
और उन्होंने कहा कि महाराज क्या हुआ? अरे दौड़ो, ये आपका बेटा वो जा रहा है। अब ऐसा कहीं दुनिया में होता है कि बच्चा जन्मा उठ करके बैठ गया, कहा मुझे छूना मत, और उन्होंने अपनी नाड़ी खुद तोड़ी और चल दिए जंगल की ओर। अब व्यास जी महाराज पीछे पीछे दौड़े उनके पीछे। यम प्रव्रजंत मनुपेत मपेत कृत्यम द्वैपायनो विरह कातर आजुहाव पुत्रेति तन्मय तया तरवोभिनेदुस तम सर्वभूत हृदयम मुनिमानतोषि। सुखदेव जी महाराज आगे आगे चले जा रहे हैं और पीछे पीछे व्यास जी। एक रास्ते से जब निकले तो एक विशाल सरोवर था, उसमें ब्रजांगनाएं निर्वस्त्र होकर के स्नान कर रही थी। सुखदेव जी निकले तो उन्होंने कोई भी प्रतिक्रिया नहीं की, वो स्नान करती रही। और जो ही वेदव्यास जी आए तो निकल निकल कर के वो वस्त्र धारण करने लगी। व्यास जी ने आश्चर्यचकित होकर के पूछा, मेरा युवा बेटा निकल गया, आपके मन में किसी प्रकार का लज्जा का भाव पैदा नहीं हुआ, लेकिन जब मैं आया तो मैं बुजुर्ग हूँ और मुझे देख करके आपको लज्जा का भाव पैदा कैसे हुआ? कहा कि आपका जो बेटा था ना, उस बेटे में वो इतना भले ही नौजवान हो, लेकिन उसे तो पता ही नहीं है कि स्त्री क्या होता है, पुरुष क्या होता है। वो प्रकृति और माया से परे है, उसने गर्भ के अंदर ही माया को जीत लिया है। मम माया दुरत्या। ऐसे सुखदेव जी महाराज, ऐसे सुखदेव जी के मुखारविंद से ये गीत गाया गया है। निवृत्त माने रूपगीय मानाद भव सदा क्षोत्र मनोभिरामात। निवृत्त माने, संसार में दो प्रकार के प्राणी होते हैं, एक निवृत्तमान और एक प्रवृत्तमान। प्रवृत्तमान वो होते हैं कि दिन रात चाहे कथा करा लो, चाहे यज्ञ करा लो, ना फुर्सत ही नहीं घर के काम से। और कुछ लोगों का अभ्यास होता है, एक रिकॉर्ड होता है कि किसी भी कथा में जाएंगे, मंदिर में जाएंगे, तो जब तक वो आधा घंटा लेट नहीं कर लेंगे तो उनका रिकॉर्ड टूट जाएगा। हाँ, बाद में जाएंगे भाई साहब, तब पता लगेगा कि हाँ ये श्रोता है भैया। इसलिए कथा आदि स्थलों में जब पहुंचो तो ऐसे जाना चाहिए कि कथा महारानी का आविर्भाव हो, उसके पहले आप पहुंच जाओ। व्यास जी आए उसके 5 मिनट पहले पहुंच जाओ। एक बार पूज्य पद गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज गंगा जी के उस पार दिशा निवृत्ति के लिए गए। उनका नियम था कि वाराणसी में वो बाथरूम वगैरह के लिए नहीं जाते थे, लेटरिन वगैरह के लिए उस पार जाते थे।
और वहां से वो लौट रहे थे तो कमंडल का बचा हुआ पानी उन्होंने एक पेड़ में डाल दिया, डाल देते थे। और एक तांत्रिक विधि है, वो आप करना मत, हमें आता नहीं, हमने तो पढ़ा है इसलिए हम आपको बता रहे हैं, हम तांत्रिक आंत्रिक नहीं है। अच्छा हाँ, इसलिए वो गोस्वामी तुलसीदास जी तांत्रिक में बताते हैं, ऐसी विधि है कि उसमें जाकर के आप लैट्रिन में और कमंडल का बचा हुआ अगर पानी हो तो किसी ऐसे पेड़ में आप 84 दिन डालें जिसमें किसके नीचे कोई व्यक्ति, कोई ब्रह्म पिशाच हो उस पेड़ के अंदर में, तो आत्मा प्रकट हो जाती है। नारद जी को मालूम था नहीं, कमंडल का बचा हुआ पानी उस पेड़ के नीचे डाल देते थे। 84 दिन हो गए, उन्हें पता नहीं चला। और 84वें दिन जो ही पानी डाला तो एक भयानक प्रेत प्रकट हो गया। तुलसीदास जी के सामने प्रकट हो गया। कहा बरम ब्रूही, वरदान मांगो, वरदान मांगो। बोले हमें कुछ नहीं चाहिए। अरे बोले आपने तांत्रिक सिद्धि की है, मैं प्रकट हो गया हूं, जो मांगोगे मिलेगा। बोले जो मांगूंगा मिलेगा? बोले हाँ। तो फिर गोस्वामी तुलसीदास जी ने कहा कि मुझे तो प्रभु श्री सीताराम जी का दर्शन करना है और कुछ नहीं करना है। तो वो ब्रह्म पिशाच बोला महाराज कोई भी आपको कुछ दे सकता है तो वही चीज दे सकता है जो उसके पास में हो, उनका दर्शन तो मुझे ही नहीं हुआ, नहीं तो मैं ब्रह्म पिशाच क्यों होता। तो बोले फिर हमें कुछ नहीं चाहिए, लेकिन आपने उपासना की, कुछ ना कुछ तो मदद तो हम कर सकते हैं आपकी, हम मिला नहीं सकते लेकिन मदद कर सकते हैं। कहा मदद कर दो। कहा बाबा जब आप कथा करते हो ना 80 घाट पर बैठ करके, उस समय पर प्रतिदिन हनुमंत लाल जी महाराज कथा सुनने को आते हैं, क्योंकि रामचरित सुनवे को रसिया, हनुमान जी महाराज प्रतिदिन आपकी कथा में आते हैं। गोस्वामी तुलसीदास जी चौंक पड़े, बोले मेरी कथा में हनुमान जी आते? बोले मैंने तो कभी नहीं देखा। हनुमान जी तो तेज पुंज हैं, अग्नि तत्व स्वरूप हैं, उन्हें छुपाया नहीं जा सकता है, कैसे मैं मान लूं? कहा कि महाराज जब आप कथा में बैठते हैं ना, अब आप कथा में बैठे तो ध्यान रखना कि वो 5 मिनट चित चित्तम विधाय सुखे शास्त्रे कथा न पीता जन्म मातृ सटये। तम विधाय सुखे शास्त्रे कथा न पीता जन्म मातृ शठे न किंचित चित्तम विधाय सुखे शास्त्रे कथा न पीता चांडाल बच्चे करवत वत ते नीतम मिथ्या स्वजन्म जन नी जन दुख भाजा चांडाल बच्चे करवत वत तेन नीतम मिथ्या स्वजन्म जन
जननी जन दुख भाजा जन्म
जन दुखी भाजा आजन्म मात्र पिए।
इस श्लोक में सनकादि सिद्धों ने नारद जी को बताया कि आजन्म मात्रमपि येन शठेन किंचित, शठ मानी वो मूर्ख आदमी जिसकी सारी जिंदगी निकल गई हो, लेकिन आजन्म मात्रमपि येन शठेन किंचित चित्तम विधाय सुख शास्त्र कथा न सीता, जिसने एक बार मन बना करके कथा को नहीं सुना। कथा सुनने के लिए क्या बनाना पड़ता है? मन। चित्तम विधाय, आप मन कर लो कि अगर आप मन के हारे हार हैं, मन के, अगर आपने मन से सोच लिया कि नहीं भाई ये कथा तो बहुत अच्छी हो रही है, नर्मदा जी के किनारे हो रही है, वाराणसी से महाराज जी आकर के कर रहे हैं, बड़ी तत्व में कथा कर रहे हैं, आप मन बनाओ भाई और तो ठीक है, अब इस कथा को हम जरूर सुनेंगे। तो जहाँ चाहे है वहाँ राह है, अपने आप आपको रास्ता मिल जाएगा। सनकादि सिद्ध कहते हैं कि आजन्म मात्रमप्येन शठेन किंचित, जिस मूर्ख ने जीवन में कम से कम एक बार मन बना करके चित्तम विधाय सुख शास्त्र कथा न पीता, जिसने एक बार मन बना करके पूरे मन के साथ में कथा को नहीं सुना, उसका जीवन कैसा है? आप देखो, भागवत जी का श्लोक है, बोले चांडाल बच्च खरवद वत तेन नीतम मिथ्या स्वजन्म जननी जन दुख भाजा। उसका जीवन दो प्रकार से, दो उदाहरण दिए, चांडाल और गधे से उपमा दी। चांडाल जानते हो, पुराने जमाने में मेहतर को चांडाल कहते थे। जो पुराने जमाने में घरों के अंदर में बाथरूम वगैरह होती थी तो वो अंदर गटर नहीं होती थी कि वह तो वहीं पर पड़ा रहता था, उसको वो उठा करके और अपने सिर पर लेकर के जाता था। हम और आप भी क्या ढो रहे हैं दिन रात? ये शरीर, और शरीर के अंदर में क्या है जरा आप अंदर झांक करके देख लो, यही मल और विष्ठा, यही तो सब भरा हुआ है। इसी को लेकर के दिन रात हमारा जीवन चांडालों की तरह है, केवल दिन रात मलमूत्र के भांड इस शरीर को लेकर के घूम रहे हैं। और खरबद, खरबद का मतलब होता है गधा, खच्चर। धोबी का जो खच्चर होता है ना, वो क्या होता है कि अपने पूरी जिंदगी भर क्या करता है, घाट से लेकर के कपड़े अपने घर ले जाता है और घर से कपड़े लेकर के वहां आता है। दूसरों के कपड़े जिंदगी भर ढोता है, लेकिन खुद नंगा रहता है, कभी वस्त्र नहीं पहनता है। चांडाल वच्च खरवदवत तेन नीतम मिथ्या स्वजन्म जननी जन दुख भाजा।
उसका मानव जीवन व्यर्थ हो गया। और माताओं ने उस पुत्र को जन्म देकर के जिसने कभी कथा नहीं सुनी, केवल दुख ही उठाया, उसे कोई सतकृत का पुण्य फल नहीं मिला। इसलिए अपनी मां को लज्जित मत करो, अपने धर्म को लज्जित मत करो, मानव जीवन के सार्थक फल को पाओ। और कम से कम ये जो कथा हो रही है, माघ महीने में जिसकी शुरुआत हुई है, फागुन महीने का शुरुआत होने जा रही है, ऐसे दिव्यतम सुअवसर पर नर्मदा जी के तट से आई इस कथा को श्रद्धा पूर्वक सुनो। ये कोई मनोरंजन नहीं कि आधी फिल्म निकल जाने दो, बाद में अपन देखेंगे। इसलिए प्रारंभ से चांडाल वच्च खरवदवत तेन नीतम। नारद जी महाराज ने फिर जब इसका महात्म्य समझा तो उसके बाद में फिर उन्होंने एक प्रश्न और पूछा है, के के विशुद्ध्यन्तु वदन्तु मह्यम। इस कथा के प्रभाव से क्या हुआ? जब सनकादि सिद्धों ने कथा गाई उसका परिणाम यह हुआ कि भक्ति सुतौ तौ तरणौ गृहीत्वा प्रेमैक रूपा सहसा विरासित।
भक्ति स्वतौ तौ तरणो गृहीत्वा
तरणौ गृहीत्वा प्रेमैक रूपा
सहसा विरासी।
श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे, नाथे तिनामानि
मोर बदंती अनाथेति नामानि मोर बदंती।
नाथे तिनामानि। इस कथा के श्रवण के प्रभाव से भक्ति महारानी के जो दोनों पुत्र थे ज्ञान वैराग्य, क्या हुआ? बोले भक्ति सुतौ तौ तरणौ गृहीत्वा, ज्ञान और वैराग्य दोनों ही तरुण हो गए। और ज्ञान वैराग्य जब तरुण हुए, भक्ति महारानी तो पहले से ही तरुण थी, क्या हुआ? बोले एक दूसरे का हाथ स्पर्श करके पकड़ करके खड़े हो गए और कीर्तन करने लगे। और क्या कीर्तन कर रहे हैं? बोले श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे नाथे तिनामानि मुहुर्वदंती। श्री कृष्णा शरणम मम, श्री कृष्णा शरणम मम, बार बार भगवत नाम संकीर्तन करने लगे। इसलिए भगवत नाम संकीर्तन जब हो, भागवत कथा जब हो, अगर पांव कहें तो उठ करके खड़े हो जाना है। यहाँ की माताएं तो बड़ी सुकुमार हैं, कीर्तन के लिए थोड़ी उठी, इतने जल्दी उनके पांव थक गए, झट से बैठ गई। और अगर सड़क पर जाए ना, शादी जब होती है, माताएं पहले सड़क पर नहीं जाती थी, लेकिन अब तो जाती हैं। पूरी सड़क भर नाचेंगी, रोड जाम कर देंगी। एक बार अपन को दिल्ली जाने का सौभाग्य, अपन साधु लोग शादी में जाते नहीं है, और साधुओं को शादी में बुलाना भी नहीं चाहिए, ये भी बता दूं मैं आपको क्यों नहीं बुलाना चाहिए। कहा कि अगर दूल्हा इधर बेचारा सद करके घोड़े पर चला जा रहा है और उधर से महात्मा जी आपने बुलाए हैं, गुरु जी वो भी आ रहे हैं। अब कहीं महात्मा जी को देख करके साधु के वो दूल्हा के मन में वैराग्य पैदा हो जाए, यार दुनिया तो बेकार है, ऐसी मजर करते तो अच्छा था, तो भी खतरा है। और अगर कहीं दूल्हा को सजा धजा देख करके बैंड बाजे को छोड़ करके साधु के मन में विचार आ जाए कि हाँ यार एक बार ये भी होना चाहिए, तो ना साधु को जाना चाहिए ना साधु को बुलाना चाहिए। कहता शादी वादी में क्या साधु को बुलाना, बुलाओ और दूसरी दुनिया को। खैर गुरु को बुलाया जाता है आशीर्वाद दिलवाने के लिए, लेकिन हम आपको बता रहे हैं। सो एक बार अपन गए दिल्ली, दिल्ली में गए तो वो मिनिस्टर थे, पूर्व होम मिनिस्टर, अब तो बेचारे रहे नहीं, सत्यदेव कटारे जी कांग्रेस के थे, होम मिनिस्टर थे। अब वो महाराज वो एक डॉक्टर DK Sharma ji की बेटी की शादी थी, तो बारात आ रही थी, बहुत विशाल जगह में दिल्ली में शादी हो रही थी, क्या पूछना साहब। जब दूल्हा आया, बैंडबाजी घमाघम बजते हुए चले आ रहे थे, और एक लड़की काले कपड़े पहने खूब ऐसा डांस कर रही थी, पूछो मत, 20-25 वर्ष की, खूब गजब का डांस हो रहा था। तो मैंने कटारे जी से पूछा, हमने कहा ये भी बैंड बाजे के साथ में आ जाती होगी लड़की? बोले नहीं नहीं महाराज जी बैंड बाजे से नहीं, हम जानते हैं इनके परिवार को। बोले हम कहा तभी कौन है? बोले ये दूल्हा की बहन है। तब हमको एक बॉम्बे का भजन याद आया, सुना है आपने? रामचंद्र कह गए सिया से, नहीं सुना है आपने? अब आ गया यार। रामचंद्र कह गए सिया से, ऐसा कल युग आएगा, हंस चुनेगा दाना चुनेगा, कौआ मोती का।
हो रामचंद्र कह गए सिया से, रामचंद्र कह गए सिया से, ऐसा कलयुग आएगा, हंस चुनेगा दाना दुमगा, कौआ मोती खाएगा। हंस चुनेगा दाना दुमगा, कौआ मोती खाएगा।
भरी सड़क पर बहना नाचे, भरी सड़क पर
बहना नाचे
बंधु खड़ा मुस्काएगा।
हंस चुनेगा दाना दुमगा, कौआ मोती खाएगा। हंस चुनेगा दाना दुमगा, कौआ मोती खाएगा।
सड़क पर क्यों नाचते हो? नाचते तो कथा में नाचो, भगवान के कीर्तन पर नृत्य करो। मीरा को परिवार के लोगों ने कितना रोका, लेकिन उसने कह दिया मैं तो गिरधर आगे नाचूंगी। ठाकुर जी के प्रेम में, ठाकुर जी के स्नेह में, कथा में। इसलिए पायो जी मैंने राम रतन धन पायो। तो कहने का मतलब यह है कि भक्ति रस में डूब करके आकंठ मग्न होकर के कथा को श्रवण करो। ज्ञान और वैराग्य नृत्य करने लगे। भक्ति सुतौ तौ तरणौ गृहीत्वा प्रेमैक रूपा सहसा विरासी। और श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे नाथेति नामानि मुहुर्वदन्ति। और जहां ज्ञान वैराग्य के साथ भक्ति नर्तन करते हो, भगवान नारायण प्रकट हो गए और उनका दर्शन हुआ, जीवन सार्थक हो गया। भागवत कथा का फल ही यही है कि कथा सुनते सुनते हृदय के अंदर में भगवान का प्रादुर्भाव हो जाए, आपका जीवन सार्थक हो जाए। बोलो श्रीमद् भागवत महापुराण की इस दिव्यतम कथा को श्रवण करने के बाद में महर्षि नारद जी ने एक प्रश्न पूछा, के के विशुद्ध्यन्तु वदन्तु मह्यम सप्ताहे यज्ञेन कथामयेन कृपालुभिर्लोकहितं विचार्य प्रकाशिता कोपि नवीन मार्गः।
जय हो।
इस कथा को श्रवण करके कौन कौन से अभागे लोगों को मुक्ति की प्राप्ति हो जाती है? उत्तर में कहते हैं सनकादि सिद्ध कि पंचोग्र पापाश्छल छद्मकारिणा क्रूरा पिशाचा एव निर्दयाश्चय ब्रह्मस्व पुष्टा व्यभिचारिकारिणः सप्ताह यज्ञेन कलौ पुनन्ति ते। पंचोग्र पापास, पांच जो महापाप हैं जिनके बारे में कहते हैं कि आचार हीनम न पुनन्ति वेदाः, वेदों की ऋचाएं भी जिनको पवित्र नहीं कर सकती, भागवत कथा से उनकी भी मुक्ति होती है। ये कौन कौन से पांच पाप हैं, ध्यान से सुन लेना भाई, भागवत की कथा है, लिखा है तो हमें सुनाना पड़ेगा, आपको बुरा लगे तो लग जाए, अब लिखा है तो ये पांच पाप कौन कौन से हैं? का एक तो है मदिरा पान करना, शराब पीना महापाप है, जुआ खेलना महापाप है, चोरी करना महापाप है, परस्त्री गमन करना महापाप है। बस चार ही दिए। बोले महाराज आपका श्लोक तो कह रहा पंचोग्र पापास, पांच पापी, और आपने चार ही बताए। बोले हाँ, तो चौथे चार पापी बताए गए और पांचवें के लिए यह कहा गया कि जो इनमें से एक भी पाप ना करता हो, लेकिन जो ये पाप करता हो उनको अपने घर में शरण देता हो, उनको अपना दोस्त बना करके उनके इन कामों में हाथ बटाता हो। भले ही तुम ना पियो शराब, लेकिन शराबियों को अपने घर में बुलाओ और शराबियों के घर जाओ, पार्टी मनाओ। आप भले ही कहो भैया हम नहीं पीते, हमारे गुरुजी ने मना कर दिया, लेकिन जाओ तो पार्टी में। ये मानव जीवन मिला है, एक दिव्य जीवन जियो। पांडवों ने दिव्य जीवन जिया है, कितने भक्तों का चरित्र दिव्य जीवन हुआ है। नर्मदा जी तीर्थ हैं, नर्मदा के किनारे जो रहते हैं वो पूरे नर्मदा वासी हैं। गंगायाम घोषा, भगवती कृपा है, इसलिए उस कृपा का अनुभव करो और दिव्य जीवन जियो। तो इस प्रकार से पंचोग्र पापास, उनके भी वो भी पापी मुक्त हो जाते हैं। और उसके परिणाम स्वरूप में एक कथा उन्होंने सुनाई। कहा महाराज कोई उदाहरण है? बोले हाँ उदाहरण है। तो कहते तुंगभद्रा तटे पूर्व अभूत पत्तन उत्तमम यत्र वर्णा स्वधर्मेण सत्य सत्कर्म तत्परा। तुंगभद्रा नदी के किनारे, दक्षिण भारत की कथा है, तुंगभद्रा नदी उधर है। तुंगभद्रा नदी के किनारे एक अभूत पत्तन नाम का एक ग्राम था और उसमें एक ब्राह्मण रहते थे। आत्मदेवा पुरे तस्मिन सर्व वेद विशारदा। कैसे पंडित थे मालूम है? आत्मदेव उनका नाम था। आत्मदेव का मतलब होता है जिसने आत्मा के अंदर स्थित परमात्मा को पहचान लिया है, वो आत्मदेव है। आत्मदेवा पुरे तस्मिन सर्व वेद विशारदा। सर्ववेद मतलब चारों वेदों में विशारद थे। शारद मानी होता है सरस्वती, और विशिष्ट शारद मानी पूरा ज्ञान उनके अंदर में भरा हुआ था, विशारद थे।
आत्मदेवा पुरे तस्मिन् सर्ववेद विशारदा और शास्त्र निष्णाता द्वितीय एवं भास्करा। धर्म के इतने परायण थे, उनके ज्ञान को देख करके ऐसा लगता था मानो कि दूसरे वो सूर्य हो, इतने ज्ञानी। लेकिन उस ब्राह्मण के जीवन की घटना सुनिए। उनके जीवन में सब कुछ था, लेकिन एक दिन वो बड़े दुखी हुए। उनको संतान नहीं थी। सारा धर्म सत्कर्म करने के बाद में भी वो दुखी इसलिए थे कि उनके जीवन में एक संतान नहीं है, और जिसके पास में संतान हो तो लोग कहते हैं कि वो अभागा व्यक्ति होता है। तो वो बड़े दुखी थे कि मैं क्या करूं, कहां जाऊं, क्या मुझे करना चाहिए। और इस प्रकार से अत्यंत धनार्थम धर्म मार्गेण ताभ्याम नितम तथापि चा, उन्होंने संपूर्ण जीवन धर्म मार्ग शास्त्र मार्ग के अनुसार दिया था, लेकिन फिर भी उनके जीवन में ना पुत्रो ना पिचा पुत्री, ना पुत्र ना पुत्री, कोई भी उनके जीवन में नहीं था। इसलिए ततः चिंता तरो भृशम, वो इसी चिंता में दिन रात डूबे रहते थे। एक दिन तो उनसे रहा नहीं गया, वो घर का परित्याग करके जंगल में आत्महत्या की विचारधारा से चले गए। खिन्न चित्त होकर के एक पाषाण खंड पर बैठे हुए थे। उसी समय एक महात्मा ने देखा कि कोई ब्राह्मण है, बड़ा दुखी दिखाई पड़ रहा है। सन्यासी महात्मा चल करके उस ब्राह्मण के पास में आए। कथम ब्राह्मण दीन मुखा, हे ब्राह्मण देवता, आप इतने दुखाई क्यों दिखाई पड़ रहे हैं? कथम ब्राह्मण कथम रोदसी विप्रतम काते चिंता बलीयसी वदतम सत्वरम मह्यम स्वस्य दुखस्य कारणम। हे ब्राह्मण आप देवता, आप क्यों दुखी हैं? आपके आंखों से अश्रुपात क्यों हो रहा है? काते चिंता बलीयसी वदतम सत्वरम मह्यम, अत्यंत शीघ्र मुझे सारी घटना कह सुनाओ, मैं आपको समाधान करने की चेष्टा करूंगा। ब्राह्मण रो उठा, उसने कहा कि महाराज, हमने सुना है कि संत करने को अकरने में और अकरने को करने में परिवर्तित कर देते, इसलिए हम आपके सामने दुख अपना निवेदित करते हैं। पालते या मया धेनु सा बंध्या सर्वता भवेत्, यो मया रोपितो वृक्ष सोपि बंध्यत्वमाश्रयेत्। पालते या मया धेनु, मैं जिस गाय का पालन पोषण करता हूं गाय दूध देना बंद कर देती है, वो भी बच्चे देना बंद कर देती है। मैं जिस वृक्ष को लगाता हूं वो फल नहीं देता। और कहते हैं शायद ये सारे के सारे कारण इसलिए क्योंकि मैं संतानवान नहीं हूं, इसलिए अब मेरी संसार में जीने की कोई इच्छा नहीं है।
इसलिए सन्यासी ने महात्मा के चरणों में वो पड़ गए कि महाराज कुछ भी करो आप, कुछ ऐसी कृपा करो कि मुझे पुत्र रत्न की प्राप्ति हो जाए। संत ने उनको समझाया कि मुंचा ज्ञानम प्रजारूपम बलिष्ठा कर्मणो गति विवेकम तु समासाद्य त्यज संसार वासना। हे ब्राह्मण देवता, मुंचा ज्ञानम प्रजारूपम, ये जो पुत्र के रहने से ही मुक्ति होगी, ये अज्ञान को छोड़ दो। भीष्म पितामह की कोई संतान नहीं थी। लोग कहते हैं पुत्र नहीं होगा तो तर्पण कौन करेगा, लेकिन कहते हैं कि आज सारी की सारी दुनिया जब भी कोई तर्पण करते शुरू करती है तो क्या होता है, सबसे पहले भीष्म पितामह को तर्पण करते हैं। हर एक दुनिया, यदि तुम ऐसे कर्म करके जाओ, अगर तुमने नालायक बेटा पैदा कर दिया तो क्या फायदा। पुत्र सुपुत्र तो का धन संचय और पुत्र कुपुत्र तो का धन संचय, उसके भी तर्पण करने से तुम्हारी मुक्ति होने वाली नहीं। ऐसे सत्कर्म जीवन में करके जाओ कि सारी दुनिया आपको अपना पुरखा मान करके आपका तर्पण करे, जैसे भीष्म पितामह जी को आज पूरी दुनिया तर्पण करती है। तर्पण का अर्थ होता है कि उस आत्मा के लिए आप वो सत्कर्म करो जिससे उसको तृप्ति हो। लेकिन भीष्म पितामह जी तो तृप्त हो चुके, ठाकुर जी के धाम को गए, वो परम भक्त थे, सोनता श्वास उपारमत, भगवान में ही समा गए वो, तो फिर क्यों तर्पण करते हैं? का उनको तृप्ति नहीं होती। ठाकुर जी का पूजन करने से ठाकुर जी को भोग नहीं लगता, ध्यान रखना। अपन सोचते हैं कि ठाकुर जी भूखे बैठे, अरे देखो इतनी देर होगी ठाकुर जी को भोग नहीं लगाया, भूखे बैठे, भाव तो अच्छा है, लेकिन ध्यान रखना ठाकुर जी को भोग लगाने से आपकी आत्मा तृप्त होती है, आपका सत्कर्म सार्थक होता है। इसलिए भाव वश भगवान सुख निधान करुणा भवन, भावना से मुंचा ज्ञानम प्रजारूपम बलिष्ठा कर्मणो गति विवेकम तु समासाद्य त्यज संसार वासना। संसार की वासना का परित्याग कर दो। कभी कभी लोग संसार में ऐसी बातें प्रचलित कर देते हैं कि उसको देख लिया तो ये हो गया, उसको देख लिया तो ऐसा हो गया। कहते हैं कि अगर सुबह सुबह एक राजा चला जा रहा था, राजा चला जा रहा था और संयोग से उसने पूरे दिन भर उसे भोजन नहीं मिला। उसने मंत्री से पूछा, मंत्रीवर आज मैंने ऐसा कौन सा कर्म किया जिसके कारण पूरे दिन भर मुझे पानी नसीब नहीं हुआ, भोजन नहीं मिला? कहा महाराज वो तो मैं जानता हूं, बता दूं। बोले हाँ बताओ। कहा जब आप ज्यों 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 ही आप अपने घर से बाहर निकले थे त्यों ही आपने एक काने आदमी को देखा था।
एक आंख वाला था और उसको आपने देखा, उसके कारण से आप पूरे दिन भर भोजन नसीब नहीं हुआ। राजा को बड़ा गुस्सा आया। राजा ने कहा उसे सजाए मौत दे दो, सजाए मौत दो उसको। ना जाने कितने लोग सुबह देखते होंगे, कितने लोगों के जीवन में ऐसा होता होगा। अब महाराज उस काने व्यक्ति को जिसकी एक आंख नहीं थी उसको सजाए मौत सुना दी गई। अब महाराज नियम होता था प्राचीन काल में कि अगर किसी को सजा मौत की, आज भी है कि मौत की सजा दी जाती है, तो उससे कुछ पूछा जाता है अंतिम ख्वाहिश तेरी क्या है। तो उससे पूछा गया बताओ तुमको सजाए मौत हो रही, तुम्हारी अंतिम इच्छा क्या है? बोले मैं राजा साहब से मिलना चाहता हूँ, एक बार मरने के पहले राजा साहब से मिलना चाहता हूँ। तो राजा साहब के सामने उसे लाया गया मरने के पहले हथकड़ियों बड़ियों में। राजा से उसने पूछा कि साहब मुझे किस अपराध की सजा दी जा रही है, मैंने कौन सी गलती की जिसके कारण मुझे मौत की सजा पर फांसी पर लटकाया जा रहा है? राजा ने कहा तुम एक ऐसे अभागे प्राणी हो कि तुम्हारा दर्शन जो कर लेता है उसे पूरे दिन भर भोजन नहीं मिलता। प्रूफ क्या है, प्रमाण क्या है? बोले मैं खुद प्रमाण हूं, मैंने आज तुम्हें सुबह सुबह देखा था, दिन भर मुझे भोजन नहीं मिला और दिन भर पानी नहीं पिया। तो बोले महाराज मुझसे ज्यादा अभागा एक और है, उससे भी दंड दो आप। बोले आपसे ज्यादा अभागा कौन है जिसके दर्शन करने से? महाराज मेरे देखने से तो केवल आपको भोजन नहीं मिला, लेकिन मैंने जिसे सुबह सुबह देखा था उसके कारण मेरी मौत हो रही है। बोले वो कौन है? बोले वो आप हैं, क्योंकि मैंने सुबह सबसे पहले आपको देखा था। तब राजा को समझ में आया कि ये दकियानूसी परंपरा की बातों को एक दूसरे को, एक तो बेचारे की पहले से एक आंख चली गई, अब आप उसको कहो कि उसको देखने से ये हो गया, फलाना हो गया, संतान नहीं है तो ये हो गया, वो हो गया। संसार में कितने महात्मा थे, एक की महात्मा की गति होनी नहीं चाहिए क्योंकि किसी को संतान होती नहीं। इसलिए ठाकुर जी को अपना पुत्र मान लो, ठाकुर जी सबके अपने पुत्र हैं। तो बड़ी सुंदर बात, बहुत सुंदर समझाया उसको। विवेकम तु समासाद्य त्यज संसार वासनाम। सांसारिक आसक्ति क्या पुत्र पुत्री के चक्कर में पड़े हुए, विवेकम भगवान को ही सब कुछ। तो पंडित जी रोते हुए बोले कि विवेकेन भवेत किम मे पुत्रम देहि बलादपि। महाराज मेरे ज्ञान वैराग्य से कुछ होने वाला नहीं है, मुझे तो पुत्र चाहिए। कहा एक काम करो, तुम सब चक्कर छोड़ो, तुम भी साधु बन जाओ हमारे साथ में। कहा गृहस्था सरसा लोके पुत्र पौत्राद समन्विता। सन्यासी का जीवन बड़ा नीरस होता है, ना पत्नी ना पुत्र ना घर ना परिवार, ऐसे घूमते रहते उठा करके अपना आसन।
हाँ, महात्मा का जीवन बड़ा विचित्र होता है, कभी घना घना, कभी मुट्ठी भर चना और कभी वो भी बना। हाँ, तो बहुत मस्ती चलती है। इसलिए कहने का तात्पर्य ये होता है, उन्होंने समझाया कि गृहस्थ सरस, गृहस्थ के चक्कर में गृहस्थ का जो जीवन होता है बड़ा सरस होता है, आनंद में होता है, वो हमको नहीं चाहिए। विवेकानंद पुत्रम देहि बलादपि, चाहे जैसे करो मुझे पुत्र चाहिए। नोचेत तजाम्यहम प्राणान तदग्रे शोक मूर्छिताः, अपने संतान प्राप्त न करने के दुख से अगर आपने मुझे संतान का वचन नहीं दिया, तो उसने गमछा और निकाला और अपने गले डाल में डाल करके बोला कि अभी मैं मर जाऊंगा आपके सामने देखते देखते। महात्मा जी ने उसका हाथ पकड़ा, रुक अब मैं तुझे दे देता हूँ। और उसके बाद में एक नारियल दे दिया, कहा जा इससे तुझे पुत्र के रत्न की प्राप्ति होगी, और ध्यान रखना कि इस पुत्र को, इसको ग्रहण करने से पुत्र रत्न की प्राप्ति होगी। अब महाराज वो फल लेकर के आए, फल लेकर के अपनी पत्नी से कहा कि हमारा काम बन गया, चलो मैं तीर्थ यात्रा कर रहा हूँ, महात्मा की कृपा से हो गया, इसको फल खा लेना, इससे तुझे फल की प्राप्ति हो जाएगी। अब सुनो साहब, उनकी पत्नी का नाम क्या था मालूम? धुंधली। धुंधली का अर्थ क्या होता है? जब आपको साफ साफ दिखाई नहीं पड़ता तो आप क्या कहते हैं कि हमारी नज़र धुंधली हो गई। जिसको सत्य दिखलाई ना पड़े संसार का, उसी का नाम धुंधली है। हम सब धुंधली हैं। जो सत्य है वो दिखाई नहीं पड़ता, जो असत्य है उसे सत्य मान करके जी रहे हैं। प्रगटे सो दिखे नहीं, धिग धिग यागी जिंद, तुलसीदास जी ने लिखा है। तुलसिया संसारे को भयउ मोतिया बिन,
तुलसिया संसार को भयो मोतिया
प्रगट सो दिखे नहीं,
प्रगट सो दिखे नहीं, धिग धिग
या की गुसाई।
जिंद गुसाई धिग धिग आकी जिंद। तुलसिया संसार को भयो मोतिया तुलसिया संसार को भयो मोतिया बिन।
प्रगट सो दिखे नहीं, प्रगट सो दिखे नहीं, धिग धिग या की जिंद गुसाई, धिग धिग या की।
तुलसीदास जी कहते हैं संसार के लोगों को मोतियाबिंद हो गया है। बोले प्रगटे सो दिखे नहीं, जो परमात्मा कण कण में अनुष्ठित हो रहा है, तुम्हारे अंदर बैठा हुआ है। प्रगटो सो दिखे नहीं, धिगी धिगी या की जिंद। तो धुंधली ने उस फल को नहीं खाया, चिंता में डूब गई। उसकी एक सहेली आई और उससे बोली मेरे पतिदेव उल्टा काम करके हमसे कहे थे कि हम साधु बनने जा रहे हैं, वे लौट के आ गए। और लौट के आके क्या कहते कहते जी फल खा लो तुम, जैसे बच्चा हो जाएगा, हमें फल खाना नहीं। बोले क्यों नहीं खाना है? कहा फल को खाने से मैं गर्भवती हो जाऊंगी, अगर मेरे गांव में कहीं आग लग गई तो और लोग तो भाग लेंगे, मैं भाग भी नहीं पाऊंगी। और लालने पालने दुखम, बच्चे को लालन पालन करने में बड़ा कष्ट उठाना पड़ता है, अपने गीले में सोना पड़ता है, बच्चे को सुख में बाबा मुझसे नहीं होने वाला है, तू बता मैं ये प्रपंच से कैसे बच जाऊं। कहा कि मेरे तमाम बच्चे हो चुके हैं, एक बच्चा और मेरी कोख में है, तू इस फल को मत खा, इस फल को तू गाय को खिला दे, पता भी लग जाएगा। बाबाओं के मंत्र में कुछ होता है कि ठगते रहते लोगों, गाय को खिला देते। और उसके बाद में मुझे बोले पतिदेव कहेंगे संतान, तो कह देना कि हाँ मुझे संतान। तो बोले मैं मेरे गर्भ में बच्चा है, मेरे पतिदेव तो लालची हैं, उन्हें कुछ धन दौलत तू दे देना, वो अपना बच्चा तुम्हें दे देंगे। बोले बच्चा तो मैं तेरा ले लूंगी, लेकिन उसको भूख लगेगी, दूध कहाँ से पिलाऊंगी? कहा मुझे नौकरानी के रूप में रख लेना और कुछ देते रहना मेरे पति को द्रव्य, और मैं आपके बच्चे को दूध पिलाती रहूंगी। ऐसा ही उसने किया। महाराज उस फल को उसने क्या किया, गाय को खिला दिया। परिणाम स्वरूप गाय से बड़ा सुंदर पुत्र पैदा हुआ। त्रिमासे निर्गते चाथ सधेनु सुख भैरविकम सर्वांग सुंदरम दिव्यम निर्मलम कनक प्रभम। चंद्रमा सोने की तरह आभास से आभासित होते हुए त्रिमासे निर्गते चाथ सधेनु सुख भैरविकम। 3 महीने के बाद में ही उस गाय ने इतना सुंदर बच्चे को जन्म दिया। त्रिमासे निर्गते चात सधेनु सुखभैरविकम, अर्भक मानी बच्चे को जन्म दिया। सर्वांग सुंदरम दिव्यम, संतों के आशीर्वाद से, सदगुरु के आशीर्वाद से जो बच्चे होते हैं सर्वांग सुंदर होते हैं। सर्वांग सुंदरम दिव्यम निर्मलम कनक प्रभम, निर्मल मति थी उसकी।
सोनों की तरह दीप्यमान होने वाला था। बच्चा जब जन्मा बिल्कुल आदमी की तरह सोने जैसा दिव्य ललाट चमक रहा था। केवल एक ही अंतर था, उसके जो कान थे वो गाय के समान थे, इसलिए महात्माओं ने उसका नाम गोकर्ण रख दिया। बोलो गोकर्ण महाराज की। और इधर धुंधकारी ने जिस बच्चे को, धुंधली ने जिस बच्चे को लिया, उसका नाम उसने क्या रखा? धुंधकारी। धुंधली वो खुद थी और उसका नाम रख दिया धुंधकारी। धुंधकार जानते हो ना, जब धुंधकार छा जाता है तो कुछ दिखाई नहीं पड़ता, वो धुंधकारी। कियत काले न तऊ जातो तरुणो तनिया उभौ, गोकर्णा पंडितो ज्ञानी और धुंधकारी महाखला। कुछ काल के बाद में दोनों ही बच्चे तरुणावस्था को प्राप्त हुए, पर गोकर्ण एक संत के आशीर्वाद से गाय से जन्मे थे, इसलिए गोकर्णा पंडितो ज्ञानी, ज्ञानी पंडित हुए। उनको काशी भेजा गया, यज्ञोपवीत संस्कार हुआ। और इसको भी काशी भेजने की जब बात की तो माँ ने अपने आचरण में पकड़े, हम अपने मोड़ा को कहूँ नहीं भेजूंगी मैं तो, हमसे यहीं चाहे गमार हो जाए कछु हो जाए, लेकिन हम नहीं भेज रहे कहीं पढ़ने के लिए, हम तो यहीं रखें अपने घर में। कहा तो रखो। सो महाराज धुंधकारी अपने माँ के पास में ही रहा और जितने ऐब थे सब सीख गया वो। ये पंचोग्र पापास छल छद्म कारणा, जुआ खेलना सीख गया, परस्त्री गमन सीख गया, डकैतियां डालने लगा दूसरों के घरों में, और जीव हिंसा भी करने लगा। हरदम मालूम कैसे रहता था? हिंसका शस्त्रधारी चा दीनांधानाम प्रपीड़का। हिंसका जीवों की हत्या करके खाने वाला था। और अगर कोई अंधा मिल जाए, कहे भैया रास्ता बता दो, तो ना बेचारा डूबता हो तो ऐसे कुएं की तरफ भगा दे, कहे कि इधर जाओ, और कुएं में जाके धड़ाम से उनको गिरा दे। दीनांधा नाम प्रपीड़का, चांडाला विरता नित्यम। संगत कैसी थी? वो चांडाल प्रवृत्ति के लोगों की कुसंग। इसलिए अपने बच्चों का सबसे ज्यादा ध्यान ये रखना चाहिए, कितने भी कीमती स्कूल में आप पढ़ा दो, चाहे अच्छे कॉन्वेंट में आप पढ़ा दो, खूब अंग्रेजी सिखा दो उनको आप, लेकिन ध्यान रखना कि तुम बच्चों को पढ़ाते समय उनकी सोसाइटी कैसी है। अच्छे स्कूल में पढ़ाना जहां पर संस्कार आते रहे, क्योंकि कौन कुसंगति पाए नसाई, रहे न नीचे मते चतुराई।
कोना कुसंगति पाए नसाई, रहे न नीचे मत चतुराई।
रहे न
नीचे
मते
चतुराई, रहे न नीचे मत चतुराई।
हिंसका शस्त्रधारी चा दीनांधानां प्रपीड़िका चांडालाभिरतो नित्यम। निरंतर चांडाल प्रवृत्ति के लोगों का ही साथ करता था। चांडालाभिरतो नित्यम पास हस्तः स्वसंगतः, हरदम फरसा लेकर के चलता था, हिंसक था। इधर महाराज गोकर्ण जी महाराज काशी में पढ़ने के लिए चले गए, शास्त्राध्ययन कर रहे थे, वेदाध्ययन कर रहे थे, और इस पुत्र ने अपने दुराचरणों के कारण पिताजी की आत्मा को खिन्न कर दिया। जुआ खेलने के लिए अपना इधर उधर छुपा करके रखा हुआ धन उठा के ले जाता था। सुबह जाए तो शाम तक 4 केस बना के आ जाता था। पिताजी के यहाँ पर शिकायत की लाइन लगी रहती थी, आज इसने ये किया, आज इसने ये किया, आज इसने ये किया। तो वो त्रस्त होकर के अपने पुत्र के दुराचरणों पर रोने लगे। कहा पुत्र सुपुत्र तो का धन संचय, यदि पुत्र अच्छा है तो धन एकत्र करके क्या करोगे, क्योंकि वो अपने सद्गुणों से धन बहुत कमा लेगा, और पुत्र यदि कुपुत्र है तो धन एकत्र करके क्या करोगे, क्योंकि तुमने जितना कमा करके रखा है वो अपने व्यसन में सारा बर्बाद कर डालेगा। इसलिए अत्यंत दुखी हुए। कितनी चाह थी कि मेरे मन में एक बेटा पैदा हो, और बाद में रोते हुए उन्होंने दो श्लोक कहे हैं, ध्यान से सुनना। असारा खलु संसारो दुख रूपी विमोहिका, सुतः कस्य धनम कस्य स्नेहवान ज्वलितेन सम। ये सारा का सारा संसार नीरस है। असारा खलु संसारो दुख रूपी विमोहिका। ये हम इसकी सुख संपदाओं की ओर मोहित होते हुए और उसमें घुसते हुए चले जाते हैं। तुलसीदास जी लिखते हैं कि छूट ना अधिके अधिक अरुझाई। अपन सोचते हैं कि माया है, छोड़ दो, क्या रखा है महाराज, कुछ नहीं रखा है, इसको छोड़ दो। एक बार महर्षि नारद जी किसी गांव में आए। पहले तो ठाकुर नारायण जी के पास में गए क्षीर सागर में, तो भगवान नारायण ने उनका दिव्यतम स्वागत किया। आओ नारद जी। नारद जी ने कहा आपके ठाकुर जी सब अच्छा है, आपके क्षीर सागर में कितनी संपत्ति है, क्या गजब के हाथी यहाँ पर घूम रहे, कितने मणि माणिक के पहाड़, क्या दूध की नदियां, कितना आनंद।
कहा सब संतों की कृपा है। कहा महाराज ये बताओ कि इतने बड़ी सुख आनंद क्षीर सागर और प्रकृति पर्यावरण धन संपदा अकेली मौज उठा रहे, दो चार कुछ लोग आ जाए तो तुम्हारा कुछ चला जाएगा क्या? नारद जी ने कहा हम थोड़ी किसी को मना करते, जो आना चाहे चला है, देखो बैकुंठ में कहीं दरवाजा नहीं। कहा महाराज बात तो सही, तो फिर हम जाएं किसी को बुला के ले आए, हमारे कुछ चेला हैं, कुछ अच्छे अच्छे चेला चुने हुए रखे हैं, तो कहो तो आप बुला लाएं। भगवान ने कहा ले आओ, मौज से ले आओ, चाहे जितने ले आओ, हम तो तैयार, हमको भी लगता है हम अकेले बैठे आ जाएं लोग। नारद जी महाराज गांव में गए और गांव में जाने के बाद में एक बूढ़े बुजुर्ग कोई सज्जन खिले में बैठे हुए थे, खलियान में, उनके चेला थे। सो महाराज उनको गुरु जी को देखते ही बड़े प्रसन्न हुए, चरण पखारे, बैठाया, खूब स्वागत किया। नारद जी ने कहा सुनो आपके लिए खुशखबरी है। बोले क्या? कहा कि अब आप कहते थे ना कि संसार में कुछ नहीं रखा है, तो अब तो हम चाहते हैं कि भगवान जी हमें उठा लें। बोले हम भगवान जी के ही पास से आ रहे हैं और उनसे हम वचन कह के आए और आपका सीधा रिजर्वेशन कराया, और आप चलो सीधे बैकुंठ, आपको सीधे बैकुंठ के लिए लेने के लिए आए। अब वो सोचा कि बाबा जी ये थोड़ी कहेंगे सीधे ले जाएंगे, अरे कहा जाता है, तो हमने कह दिया था। अब बोले कि महाराज जी क्या है कि संसार में तो कुछ नहीं रखा है, सब व्यर्थ है। अब क्या है कि महाराज हमारे वो चार लड़के थे, अब तीन की शादी हो गई, बस एक बच्चे की शादी और हो जाए, फिर रखा क्या है संसार बेकार है महाराज, बस आप ही के साथ जाना है। नारद जी ने कहा बेचारा ठीक कह रहा, हो जाने दो शादी। सो महाराज उसने चौथे लड़के की शादी कर ली और शादी हो गई। उसके बाद में नारद जी आए, कहा अब तो तुम्हारे बच्चे की शादी, चलें। कहा हाँ महाराज क्या है ना कि सब ठीक है, वो बड़ा वाला बेटा था ना। बोले हाँ क्या हुआ? बोले उसको बच्चा होने वाला है, तो मैं सोचता हूँ थोड़ा सा नाती का मुख देखता जाऊँ, और इस दुनिया में रखा क्या है महाराज, बिल्कुल व्यर्थ है, मैं जाने वाला हूँ, अब आपके साथ चले, बस नाती का मुख देख लेने दो। नारद जी ने कहा चल नाती का मुख देख ले। अब नारद जी महाराज नाती जब पैदा हो गया, एक आध वर्ष बीत गई, फिर आए, बोले अब चलें। कहा क्या महाराज हमारा भी मन यही है कि अब चलें आपके साथ में, लेकिन क्या है ना हमने सुना है कि पंथी का अगर मुख देख लो तो सीधे स्वर्ग के दरवाजे खुले हुए। अरे मूर्ख कहीं के स्वर्ग के चक्कर में पड़ा हुआ है, हम तुझे बैकुंठ ले जाने के लिए तुझे आए। अब नारद जी ने कहा चलो छोड़ो, अब कोई अजर अमर तो वो थे नहीं, नारद जी चले गए, उनके प्राण निकल गए। नारद जी ने सोचा अब तो उन्होंने पंथी का मुख देख लिया होगा, चले। सो नारद जी महाराज आए तो पता लग गया वो तो गए, उनकी अर्थी भी उठ गई। अब नारद जी ने मेडिटेशन किया तो देखें कि गए कहाँ, तो वहीं पर सांप बनकर के बैठे हुए थे। बोले अब सांप क्यों बने हुए? बोले महाराज हमने संपत्ति जो कमाता है वो ही जानता है उसका दर्द, इसलिए जो लोग पैसा कमा करके गाड़ करके धर लेते हैं, दान में नहीं लगाते, सत्संग सेवा में नहीं लगाते, कथा में नहीं लगाते हैं, तो उनको सांप बन करके उनकी रखवाली करनी पड़ती है, सदा सावधान रहना।
अब उसके बाद में उन्होंने कहा कि महाराज अब तुम सांप बन के, बोले महाराज हमने संपत्ति कमाई तो थोड़ी सी रखवाली कर लेने दो। उसके बाद में महाराज वो सांप भी मर गया। नारद जी ने देखा गए कहाँ, तो कुत्ता बन करके दरवाजे पर खड़े थे। बोले अब तुम कुत्ता बन करके जूठे टुकड़ों पर पड़ रहे हो, कम से कम अब तो चलो तुम बैकुंठ के लिए। भगवान नारायण ने कहा एक लाके दिखाओ नारद जी, एक कहा अब तो चलो, भगवान से मैं वचन दे दिया हूं, हम कह के आए हैं कि अब तो वो जरूर आ जाएगा, अब तो मतलब कौआ वो तब जरूर आ जाएगा। अब महाराज नारद जी महाराज फिर गए तो वो कुत्ता बना हुआ वहीं पर बैठा हुआ है और देख रहा है आने जाने वालों को और कुत्तों पर, कुत्तों टुकड़ों पर, जूठे टुकड़ों पर, अब तो चलो हमारे साथ। बोले महाराज क्या है ना कि हमारा ही तो परिवार है, थोड़े से बच्चों को देखते देखते हैं, बहुएं थोड़ी सावधान नहीं है और पता नहीं कौन घुसा है कौन चला है, इसलिए हम थोड़ा दरवाजे पर बने रहते हैं कि कोई उल्टा सीधा कोई घुसे नहीं। अब उसके बाद में महाराज तब तक एक घर के अंदर से उनका पंथी निकला, उनको बड़ा प्यार जगा, उसको चाटने लगे। और जब चाटने लगे तो जो बहू वहां पर खड़ी हुई थी एक लुगदा डंडा लेकर के तड़ाक से मारा पीछे से, सो काई काई करते हुए भागे। नारद जी ने कहा मूर्ख कहीं कि अब तो तू डंडे खा रहा है, अब तो चल। कहा महाराज कौन पराए हैं, अपने ही तो बच्चे हैं, कोई बात नहीं है, अपने बच्चे। अब महाराज बाद में पता लगा वो कुत्ता भी मर गया। कुत्ता मर जाने के बाद में नारद जी ने देखा कि अब कहाँ गया, तो वो जो घर के अंदर में जो पनारे होते हैं ना, उसमें कीड़े भी पड़ जाते हैं, तो सुड़ी बन करके उसमें मलमूत्र के कीड़े बन करके उसमें सरक रहे थे। नारद जी ने कहा कि अरे मूर्ख, कम से कम अब तो तू मलमूत्र में पड़ा हुआ, अब तो चल मेरे साथ। कहा नारद जी बैठ जाओ, आपसे दो बातें करनी है। तो नारद जी बैठ गए। बोले बताओ क्या बात। बोले आप ये बताओ, आप मेरे ही पीछे हाथ धोके क्यों पड़े, हमें नहीं जाना कोई स्वर्ग, तुम मेरे को लेना ले जाओ। नारद जी ने कहा मूर्ख कहीं के, पूरा इतने दिन तूने इतनी बरसें मेरी बर्बाद कर दी, अब मैं भगवान को जाकर के क्या। तो संसार घर गृहस्थी के कीड़े बने हुए विषय लोग। असारा खलु संसारो दुख रूपी विमोहिका, श्रुता कस्य धनम कस्य। न किसी का कोई बेटा है और न धन किसी का है। सज धज कर जिस दिन मौत की शहजादी आएगी,
हो सज धज कर जिस दिन मौत की शहजादी आएगी, न सोना काम आएगा न चांदी आएगी। हो न सोना काम आएगा न चांदी आएगी। हो सज धज कर जिस दिन मौत की शहजादी आएगी, सज धज कर जिस दिन मौत की शहजादी आएगी, ना सोना काम आएगा न चांदी आएगी। हाँ न सोना काम आएगा न चांदी आएगी। ओ छोटा सा तू कितने बड़े अरमान है तेरे, मिट्टी का तू सोने के सब सामान है तेरे। ओ छोटा सा तू कितने बड़े अरमान है तेरे, ओ मिट्टी का तू सोने के सब सामान है तेरे। हर मिट्टी की काया मिट्टी में, मिट्टी की काया मिट्टी में जिस दिन समाएगी, मिट्टी की काया मिट्टी में जिस दिन समाएगी, हो ना सोना काम आएगा न चांदी आएगी, न सोना काम आएगा न चांदी आएगी। ओ अच्छे किए तूने कर्म तो पाया मानव तन, संसार में भटका हुआ है आज तेरा मन।
हो अच्छे किए तूने कर तो पाया मानव तन, संसार में भटका हुआ है आज तेरा मन। ए पाप की नैया तुझे, ए पाप की नैया तुझे जिस दिन डुबाएगी, ए पाप की नैया तुझे जिस दिन डुबाएगी, ओ न सोना काम आएगा न चांदी आएगी, ओ न सोना काम आएगा न चांदी आएगी। जय जय जय। हो यह सोच के पंछी तू पिंजरा तोड़ के उड़ जा, माया नगर के सारे बंधन तोड़ के उड़ जा। हो यह सोच के पंछी तू पिंजरा तोड़ के उड़ जा, माया नगर के सारे बंधन तोड़ के उड़ जा। ओ धड़कन में जिस दिन मौत तेरे, धड़कन में जिस दिन मौत तेरे गुनगुनाएगी, धड़कन में जिस दिन मौत तेरे गुनगुनाएगी, ओ न सोना काम आएगा न चांदी आएगी, न सोना काम आएगा न चांदी आएगी। ओ सज धज कर जिस दिन मौत की शहजादी आएगी, सज धज कर जिस दिन मौत की शहजादी आएगी, ओ न सोना काम आएगा न चांदी आएगी, ना सोना काम आएगा न चांदी आएगी, ओ न सोना काम आएगा न चांदी आएगी, न सोना काम आएगा न चांदी आएगी।
तो असारा खलु संसारो दुख रूपी विमोहिका सुतः कस्य धनम कस्य स्नेहवान ज्वलिते नितम। इस संसार में किसका बेटा है, कौन बेटा है? जिस दिन सज धज कर तेरी मौत की शहजादी है, कोई भी काम आने वाला नहीं। एक महाराज व्यक्ति थे, वो कथा में आते थे। कुछ दिन बाद कथा में आना बंद कर दिया। महात्मा जी को वो टहलते हुए सुबह मिल गए। महात्मा जी ने कहा रोज तुम सत्संग में आते थे, अब आप सत्संग में नहीं आते, क्यों नहीं आ रहे हो? कहा महाराज हम आपकी तरफ बाबा जी थोड़ी, हमें मरने की फुर्सत नहीं है, आपको कथा की लगी, आपका तो क्या है, काजल खई कथा खत्म की, यहाँ आकर के शुरू कर दिया, आपको तो वही करना है, हमें मरने से फुर्सत नहीं और आप करें कथा। बोले इतना काम किसके लिए करते हो? बोले जीवन के लिए करते हैं, हमारे बच्चे हैं, बाल बच्चे हैं, लड़के हैं, बच्चे हैं, भाई है, परिवार है, आपकी थोड़ी अकेले निखंग घूम रहे हैं। बोले अच्छा तो बच्चों के लिए करते हो, सबके लिए? बोले हाँ। और वो बच्चे आपके लिए क्या करते हैं? बोले प्रेम करते। पक्का? बोले अरे महाराज आप क्या बताओगे, कितना प्रेम करते, मेरे ऊपर प्राण देने के लिए नहीं उचावर रहते। मेरी पत्नी तो कहती है आप ही सब कुछ हो, आप नहीं रहे तो हम काहे काम किए। और भैया तो कहते हैं भैया तुम ही हो जो कुछ हो बस। वो बेटे वैसे ही कहते हैं। Do you want to reality, do you want to know reality, वास्तविकता जानना चाहते हो? बोले आप क्या बताओगे, हम खुद ही जानते। बोले नहीं बोलो तो बता दे। बता दो कैसे बताओगे? तो उन्होंने कहा क्या मेरे 2-4 दिन मेरे पास, 2-4 दिन अपने पास में बुला करके उनको योगासन सिखा दिया और उनके प्राण जो थे ना ब्रह्मांड के यहाँ रोक दी, कहा यहाँ रोकना सीख जाओ। बोले ठीक है। बोले अब तुम जब जान गए तो बोले अब घर जाना और भोजन वोजन बन बनू के तैयार हो जाए, खाना मत, और तुम यौगिक प्रक्रिया कर लेना, तुम्हारे प्राण यहाँ रुक जाएंगे, गति तो रुक जाएगी सांस के, लेकिन तुम मरोगे नहीं, जिंदा रहोगे। और फिर वहां पर लाश बन करके तुम गिर जाना, और जब तक मैं ना आ जाऊं तब तक तुम उठना मत, जब तक मैं ना कहूं तब तक उठना मत। अब महाराज उनका चलो देख ही लो, महाराज कह रहे हैं। घर में आए, श्रीमती जी से बोले कि आज तो अच्छे अच्छे कुछ व्यंजन बनाओ, हम कुछ मन कर रहा है। तो श्रीमती जी ने देखा पतिदेव प्रसन्न, बड़े सुंदर सुंदर व्यंजन बना करके थाली में परोसे। बाबा जी की बात याद आई और वो एकदम जो है अपने प्राणों को ब्रह्मांड में रख करके और धड़ाम से गिर पड़े। पत्नी ने देखा हाय राम जी तो चले गए। पूरे दृश्य में बनाने में लगी हुई थी, खा पी भी नहीं पाई कुछ। अभी दुनिया को पता लगा नहीं, अगर पता लग गया तो मैं 3 दिन तक नहीं खा पाऊंगी, इसलिए अभी तो किसी को मालूम नहीं, पहले मैं भोजन कर लूं, उसके बाद मैं फिर शुरू करूंगी अपना रोना गाना।
सो पहले तो उन्होंने खूब बोरा भरा हिला हिला के, और उसके बाद में पतिदेव का शरीर रोना शुरू किया, सड़क पर ओवर ला करके आंगन में रखा। हाय राम, ऐसे ऐसे पटक करके, ना बालों की सुध ना शरीर की सुध, हमारे प्राण हमारे सर्वस्व लौट गए, सब कुछ चला गया। भैया लोग अलग रोए, भैया कहें मेरा सहारा चला गया, यही तो सब कुछ थे। पिताजी कहें बुढ़ापे का लकड़ी का सहारा था वो चला गया। माता जी कहें हाँ मेरा लाल चला गया। महात्मा जी आ गए। महात्मा जी ने क्यों पूछा क्यों रोए? अरे बोले महाराज जी हमारा सब कुछ था चला गया, अब आप कह रहे क्यों रो रहे? बोले हमारे पास एक उपाय है, बोलो आप लोग तैयार हो जाओ तो हम इनको जिंदा कर दें। बोले कैसे जिंदा कर सकते हो? तो उन्होंने एक गिलास पानी मंगाया, कहा एक गिलास पानी लाओ, और एक गिलास पानी मंगा करके उनके चारों तरफ ऐसे ऐसे घुमाया। कहा अब लो। बोले क्या मतलब? कहा अब जो इसको पिएगा वो मर जाएगा, ये जिंदा हो जाएगा। जो इसको पिएगा वो मर जाएगा, ये जिंदा हो जाएगा। तो उसके बाद में जब उन्होंने बच्चे से कहा कि बेटा तुम बहुत रो रहे हो, पिताजी के पांव पकड़ करके कहा है हम कैसे जिंदा रहेंगे, पी लो। कहा महाराज आप हमें ये बताओ, पहले बाप मरता है कि पहले बेटा मरता है? आपको कुछ अकल है? बोले हाँ बात तो सही है। भैया से कहा कि तुम पी लो, तुम बहुत रो रहे हो। अरे बोले महाराज रोने की तो परंपरा है, अब क्या है ना कि वो भैया है, अब अपने हमारे भी बाल बच्चे हैं, लड़के बच्चे पढ़ रहे हैं, उनके लिए क्यों हम मर जाएं। बाप से कहा कि तुम ही पी लो, तो बाप ने कहा कि महाराज अगर सही बात पूछो तो सबसे ज्यादा घर में निकम्मा यही था, अब क्या करें, रोना तो पड़ता है, संसार की परंपरा है। मां से कहा कि आप पी लो, तो माता जी ने कहा कि मेरा रहना तो बहुत जरूरी है घर में, नहीं तो बहुएं सब सत्यानाश कर देंगी, घर का सब मिटा डालेंगी, इसलिए कोई रहे चाहे न रहे, मेरा रहना बहुत जरूरी है घर में। पत्नी से कहा आप पी लो, आपके सर्वस्व हैं। तो कहा पितृगृह कबहू कबहू ससुरारी, अब जैसे तैसे शरीर काट लेंगे, अब जो जीवन बचा है कुछ दिन ससुराल में कुछ दिन में मायके में रह करके। तो उसके बाद में माता जी ने, महात्मा जी ने कहा कि फिर हम पी लें। सब प्रणाम करने लगे, अरे महाराज पर हित लागत जय जो देही, संतों का तो धरती पर होता नहीं, परोपकार के लिए होता है। संत तो धरती में पर महाराज बड़ी कृपा होगी आप पी लो। मानी लोगों को संत ही भाई दिखाई पड़ते कि महाराज जय मर जाए। सुता कस्य धनम कस्य स्नेहवान जलतुन। आगे के श्लोक में बड़ी सुंदर बात है। न चेन्द्रस्य सुखम किंचित ना सुखम चक्रवर्तिनः सुखमस्ति विरक्तस्य न तो इंद्र को सुख है। सुखमस्ति विरक्तस्य मुनेरेकांत वासिना, मुनेरेकांत वासिना। न चेंद्र से सुखम किंचित। लोग सोचते हैं कि इंद्र सुखी है, लेकिन पुराणों में कथाएं सुनो, इंद्र भी बेचारा बड़ा दुखी रहता है। अगर कोई यज्ञ करने लग जाए तो घबरा जाता है, कहीं मेरी कुर्सी ना ले लेंगे। तो कहा कि इंद्र सुखी नहीं है। न चेंद्र से सुखम किंचित ना सुखम चक्रवर्ती ना। तो बोले चक्रवर्ती राजा लोग सुखी होते होंगे। कहा चक्रवर्ती राजाओं से पूछ लो, मोदी जी से कि कितनी नींद सोते हैं, योगी जी से पूछ लो कितनी देर सो पाते हैं, कितनी देर क्या करते हैं, उनको भी जीवन में आंखों में नींद नहीं है। तो फिर बोले किसी को सुख है कि नहीं? का सुख मस्ती विरक्त से। सुख केवल विरक्त को ही है जीवन में, जिसकी सांसारिक आसक्ति ना हो। और मुनेर एकांतवासिनः, जो एकांतवासी होकर के केवल तत्व चिंतन करते हैं वही दुनिया में सुखी हैं। और कोई भी तन धन सुखिया कोई न देखा, <clears throat> जो देखा सो दुखिया रे। सूर्य दुखी हैं, चंद्र दुखी हैं, भरमत निषदन जाया रे। विश्वामित्र जन्म के दुखिया, जिन जीती नहीं माया रे। कहत कबीर सोई नर सुखिया, जो यही मन को जीता रे। जिसने मन को जीत लिया संसार में सुखी वही है, और दुनिया में सारे लोग दुखी है। ये बड़े महत्वपूर्ण श्लोक हैं। उसके बाद में गोकर्ण जी महाराज आए हैं। गोकर्ण जी ने रोते हुए अपने पिता को बहुत सुंदर उपदेश दिया है और उन्होंने कहा है, देहेस्ति मांस रुद्रे भी मतम त्यजत्तम जाया सुता दिस्वदा ममता विमुंचो पश्यानसम जगदिदम क्षण भंगनिष्ठम। पिताजी, शरीर की आसक्ति का परित्याग कर दो। इस शरीर के अंदर में अस्थि मांस मज्जा के अतिरिक्त तो कुछ भी नहीं है, इसलिए तो फिर क्या करना चाहिए? कहा धर्मम भजस्व सततम त्यज लोक धर्मान, लोक धर्मों का परित्याग करके परम धर्म में आ जाओ। लोक धर्म क्या है? पति की सेवा, पत्नी की सेवा, पुत्र का ध्यान, पिता का ध्यान, का ये सब लोक धर्म है। और परम धर्म क्या है? बोले आत्मा की रिश्तेदारी केवल परमात्मा से है और किसी से नहीं है। इसलिए त्यज लोक धर्मान सेवस्व साधु पुरुषान जय काम तृष्णाम। इसलिए वासनाओं को जीत करके सत्संग में बैठ करके केवल हरि कथा रस पान करो, इसी में जीवन धन्य है। पिताजी ने अपने पुत्र का उस उपदेश को श्रवण किया और वो जंगल के लिए चले गए और नित्यम दसम स्कंध से पाठात, दसम स्कंद का पाठ करते हुए उन्होंने ठाकुर जी की परम गति को प्राप्त किया है। लेकिन उनकी माता जो अब अपने पिता के लिए वो तो चले गए अन्यत्र तीर्थ यात्रा करने के लिए गोकर्ण जी महाराज, लेकिन इधर धुंधकारी ने क्या किया कि जब पिता मर गए तो पिता का थोड़ा बहुत डर था, अब वो निर्भीक हो गया। पितरु परते तेनो जननी ताड़िता विषम क्वावित्तम तिष्ठति भूय निश्चय लत्ते आना चाहिए। पिता की मृत्यु के बाद में उसने मां को सताना शुरू कर दिया।
और वो कहता है क्वावित्तम तिष्ठति चेत, बता तूने पैसे कहाँ गाड़ रखे हैं, बता मुझे दे, मुझे जुआ खेलने जाना है, अगर तू नहीं देगी हनस्य लत्या ना चेत। तो बिल्कुल सही बात है, हनस्य लत्या ना चेत, नहीं तो मैं तुझे लातों लात मारूंगा। अथवा दूसरा इसका अर्थ ये भी है, बड़ी महत्वपूर्ण बात है कि संसार में कितनी बात महत्वपूर्ण है, हनस्य लत्या ना चेत, नहीं तो मैं लातों लात। ध्यान रखना माताओं आप लोग भी कि जीवन में दुख और सुख अपने कर्मों का परिणाम आता है। आज उसका बेटा कह रहा है मैं तुझे लातों से मारूंगा, अथवा लत्या चेत का मतलब होता है जलती हुई लुकाटी से मैं तुझे मारूंगा। ये जो दुख आता है कहां से आता है? उस धुंधली ने अगर उस संत का अपने पति का कहना मान लिया होता और आज उसने वो फल खाया होता तो आज वो कितने महान पुत्र की मां होती और कितनी दुनिया में उसकी पूजा होती, कितनी कीर्ति गाथा उसकी होती। लेकिन उसके कर्म ही उसके दुख का कारण है। उसे कौन सता रहा है? उसका पाप वही बेटा जिसको उसने पाला पोसा। उसके बाद में पुत्र के दुख के कारण से उसने अपने प्राणों का परित्याग कर दिया। इति तदवाक्य संत्रासा जनन्या पुत्र दुखता कूपे पाता कृतो रात्रौ तेन सा निधनम गता। अर्धरात्रि में कुएं में कूद करके उसने अपनी मौत को वर्ण कर लिया। और महाराज इधर धुंधकारी अब माता पिता दोनों चले गए, तो उसने जो पांचवा पाप था वो शुरू कर दिया। अभी तक वो जुआ खेलता था, अभी तक वो परस्त्री गमन करता था, अभी तक वो जीव हिंसा करता था, शराब पीता था, लेकिन अब उनकी संगति और उनको अपने घर में जुए के अड्डे खुलवा दिए उसने। वैश्याएं उसने अपने घर में रख ली, पराकाष्ठा का हो गया। और एक दिन वैश्याओं ने देखा कि नित्य नित्य लूट लूट करके सोने चांदी ये लेकर के आता है, अगर राजा को पता लगा तो छापा मार देगा और इसको सजाए मौत देगा, सारी संपत्ति राजा छीन लेगा। तो राजा तो एक दिन से मौत सजा देगा ही, संपत्ति छीन ही लेगा, तो क्यों ना हम ही लोग मिलकर के इसको सोते में मार डालें और इसकी संपत्ति को आपस में बांट लें। श्रेष्ठ पत्नी को उसने भगा दिया था। रात्रि के वक्त जब वो सो रहा था, उस समय उन वैश्याओं ने उसके हाथ और पांव को चारपाई से बांध दिया। एक रस्सी उसके गले में फंदा लगाई और दो ने इधर से खींचना शुरू किया, एक दो ने इधर से खींचना शुरू किया। लेकिन कहते हैं कि पापी जल्दी मरता भी नहीं है। चीखने लगा, चिल्लाने लगा कि मुंचता मुंचता में से मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो। उस समय उन्होंने क्या किया, तप्तांगार समूहाश तन मुखे ही चुप्पू, उसी अग्नि वहीं पर जल रही थी, बड़े बड़े अंगारे झावे से उठाए और उसके मुख में ठूस दिए।
व्याकुलो निधनम गता, और इस प्रकार से उसकी अधोगति हुई, अकाल मृत्यु हुई, भयानक प्रेत योनि को प्राप्त हुआ। उसके भाई तीर्थ यात्रा करके जब लौटे, पिता का तर्पण किया, उनको पता लग गया था मेरा भाई मर गया। भाई के लिए भी उन्होंने अस्थि विसर्जन की, बद्रीनाथ धाम गए, गया जी गए, काशी में जाके सिर मुड़वाया, बद्रीनाथ धाम में जाकर के आत्मा को बैठा है कि अब ये मुक्ति हुई। लौट करके निवृत्त होकर के अपने घर आए। रात्रि को सो रहे थे और रात्रि को सोते हुए उन्होंने क्या देखा? सकर्ण में सा सकृद्धस्ति सकृच्च महिषो भवत सकृदिंद्रः सकृच्चाग्नि पुनश्च पुरुषो भवत। उसने देखा कि उसके आंगन में कोई भयानक तूफान उठ रहा है और जब उसने नजर देखी तो अग्नि जल जा रही है। कहीं देखा उसने बैल कोई खड़ा हुआ है, चिल्ला रहा है, पांव से जमीन को खुरद रहा है। कभी हाथी को देखा, हाथी चिग्गाल रहा है। कभी देखा इंद्र खड़े हुए हैं और कभी देखा फिर पुरुष है। गोकर्ण जी महाराज सर्वशास्त्र विशारद थे, वे जान गए अयम दुर्गति का कोपी निश्चित त्यात तमब्रवीत, निश्चित रूप से ये कोई दुर्गति को प्राप्त हुई आत्मा है, प्रेतात्मा है। इसलिए तीर्थ का जो जल लाए थे उन्होंने उसके ऊपर छिड़का और पूछा बताओ तुम कौन हो? तो उसने रोते रोते हाथ जोड़ करके कहा कि अहम भ्राता त्वदीयोस्मि धुंधुकारीति नामतः स्वकीयेनैव दोषेण, स्वकीयेनैव दोषेण ब्रह्मत्वं नाशितं मया। हे भैया धुंधकार, हे भैया गोकर्ण, मैं तुम्हारा भाई धुंधकारी हूं। मैं भी तुम्हारी तरह ब्राह्मण वंश में पैदा हुआ, लेकिन मैंने ब्राह्मण वंश का कोई भी आचरण जीवन में नहीं उतारा। इस कारण से आज मैं इतने पापी हूं मैं कि एक भयानक प्रेत योनि में हूं। गोकर्ण जी महाराज ने कहा अहो मात आश्चर्यम, बड़े आश्चर्य की बात, आपके लिए तो मैं गया जी हुआ आया, पिंडदान कर दिया मैंने आपके लिए, आपकी आत्मा को मैंने सब कुछ कर दिया, श्राद्ध कर दिया। तो उस प्रेतात्मा ने कहा कि गया श्राद्ध सतेनापि मुक्तिर्मे न भविष्यति उपायमपरम किंचित त्वं विचार सांप्रतम। मेरे दीन बंधु भाई, तुम बड़े करुणा सागर हो, गया श्राद्ध सतेनापि मुक्तिर्मे न भविष्यति। एक बार तो क्या, गया जी में आप सैकड़ों बार भी मेरे लिए श्राद्ध कर दो तो भी मैं इतना बड़ा पापी हूं कि मेरी मुक्ति संभव नहीं है। इसलिए उपायमपरम किंचित त्वं विचार सांप्रत, इसलिए मेरी मुक्ति के लिए कोई सुदृढ़ और कोई इससे भी बड़ा जो उपाय हो वो बताओ। सब पंडित लोग आश्चर्य में पड़ गए कि शास्त्रों में विधान तो इतनी है कि तीर्थराज प्रयाग में जाकर के अस्थि विसर्जन करते हैं, काशी में जाकर के मूल मुड़ाते हैं, तर्पण करते हैं, गया जी में जाकर के श्राद्ध करते हैं और अंत में चार धाम यात्रा करते हुए बद्रीनाथ धाम में जाकर के चावल ले जाकर के विसर्जित कर देते हैं कि आत्मा को भगवान के धाम में बैठा दिया। और मैंने ये सब कर्म कर लिए। अब अगर इन शास्त्रों के विधि के बावजूद भी इनका ये अगर उद्धार नहीं हुआ, प्रेत योनि में पड़े हुए, तो फिर मैं क्या करूं? गायत्री मंत्र का जाप करते थे, सूर्य से ताटक त्राटक साधना की, सूर्य की ओर देखा और उसी समय पर सूर्य भगवान की किरणों से आवाज उनको सुनाई पड़ी। क्या सुनाई पड़ा सुनिए। सूर्य भगवान की गायत्री है, सूर्य भगवान ज्ञान के देवता, उन्होंने क्या बताया मुक्ति के लिए? अगर कोई आत्मा प्रेत बन गई हो, कितना सुंदर विचार है इस गांव का सर्रा केसली कि सारे गांव के लोगों ने मिलकर के श्रीमद् भागवत ज्ञान महायज्ञ, इस श्रीमद् भागवत ज्ञान यज्ञ से न केवल इस ग्राम की प्रेतात्माएं मुक्त होंगी, अपितु जो भी सुनने के लिए आएंगे, जहां तक आवाज जाएगी, सारे लोगों के यहां पर जो भी आत्माएं होंगी सबकी मुक्त हो जाएगी। इसका नियम है कि कथा में जब आओ तो श्रद्धा पूर्वक थोड़े 5 मिनट पहले आ जाओ। कई बार आप बस में भी तो लेट हो जाते हो, कई बार ट्रेन में भी तो लेट हो जाते हो। अगर इस कथा में, वैसे भी मैं प्रसिद्ध हूं थोड़ा लेट करने के लिए, अगर थोड़ा बहुत मैं लेट होऊं तो सोच लेना ये ठाकुर जी की इच्छा है और कथा को पूरा सुनो। श्रद्धा और भक्ति के साथ में इस कथा को श्रवण करने से, क्योंकि मैं प्रायः प्रयत्न करता हूं कि शास्त्र विधि से जो श्रीमद् भागवत में लिखा है उस श्लोकों की प्रामाणिकता के साथ में आपको बताते हुए चलें, नहीं तो अन्यथा होता क्या है कि बाहर की बातें ज़्यादा आ जाती हैं और कथा बहुत कम हो पाती है। इसलिए बड़ी महत्वपूर्ण बात इसमें कही गई कि क्या बताया भगवान सूर्य ने, और ये केवल प्रेतात्माओं के लिए नहीं है, ये भक्ति के लिए भी है, ये ज्ञान के लिए भी है, ये वैराग्य के लिए भी है, मानव जीवन की सार्थकता के लिए है। क्योंकि पहले आपको बताया गया कि भक्ति सुतौ तौ तरणौ गृहीत्वा प्रेमैक रूपा सहसा विरासित, भक्ति के लिए की गई, तरुण हो गए भक्ति ज्ञान वैराग्य। ये भागवत केवल प्रेत योनि से मुक्ति नहीं देती। हाँ, ध्यान रखना, भक्ति ज्ञान वैराग्य अगर बढ़ाना है तो इसमें कर्म की मुक्ति है।
महाराज श्रीमद् भागवतान मुक्ति, सूर्य भगवान ने कहा मुक्ति कैसे होगी? कहा श्रीमद् भागवतान मुक्ति सप्ताहम वाचनम कुरु इति सूर्य बचा सर्वैर धर्म रूपम तु विश्रुतम। सूर्य भगवान ने कहा कि इस पापी की भी मुक्ति का एक ही उपाय है, श्रीमद् भागवतान मुक्ति। श्रीमद् भागवत महापुराण का सप्ताह वाचन करो, उससे इसकी मुक्ति हो जाएगी। बोलो श्रीमद् भागवत महापुराण की जय।
जय हो।
जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे।
श्री राधे श्री राधे श्री राधे।
जितने भी वहां ब्राह्मण, वेदज्ञ, महात्मा, भक्त लोग खड़े हुए थे, सभी ने उसका समर्थन किया। सभी लोगों ने क्या कहा? उन्होंने कहा कि महाराज बहुत इत सूर्य वचा सर्वैर धर्म रूपम तु विश्रुतम। सभी ने धर्म के सार के रूप में उसे ग्रहण किया। और फिर गोकर्ण जी महाराज ने अत्यंत दिव्यतम वेदज्ञ ब्राह्मणों को बुला करके उनसे संशुद्धि शोधन करते हुए और फिर उन्होंने खुद ही कथा की, सप्ताह की। एक हरा बांस रखा, उसकी 7 गांठें थी, उसमें धुंधकारी को विराजमान करवाया और उनके निमित्त उन्होंने कथा शुरू की। पहले 2 टाइम कथा होती थी। एक सप्ताह में एक दिन की कथा में कम से कम 55 अध्याय आते हैं, 55-50 आसपास इसके। उनको केवल पाठ भी किया जाए तो 5 घंटे चाहिए, केवल पाठ करो तो। और आपको मैं 3, 3.5, 4 घंटे में कैसे कथा सुनाऊंगा? इसलिए सार सार को गए रहे, सार सार को समझाने की कोशिश करूंगा। धर्म रूपम तो विश्वतम, उन्होंने कथा सुनाई। एवं सप्त दिनैश्चैव, एक दिन की कथा जो ही पूरी होती तो एक गांठे फूट जाती, दूसरी गांठ, तीसरी गांठ, फूटते फूटते 7वें दिन पूरी गांठें उसकी खुल गई। सप्त बंधन है हमारे आत्मा के ऊपर, सातों बंधन जो ही छूटते हैं तो ही भगवत स्वरूप की प्राप्ति हो जाती है। एवं सप्त दिनैश्चैव सप्तग्रंथि विवेदनम कृत्वा स्वद्वादश स्कंद श्रवणात् प्रेतताम जहु। श्रीमद् भागवत के द्वादश स्कंद को श्रवण करते ही प्रेत योनि से उसकी मुक्ति हो गई। किस रूप में परिणत हो गया वो बड़ा भयानक पापी जो प्रेत था। श्रीमद् भागवत में लिखते हैं, दिव्य रूप धरो जातस तुलसी दाम मंडित पीतवासा घनश्यामो मुकुटी कुंडलान्विता।
दिव्य रूप धरो जातस तुलसी दाम मंडिता। दिव्य रूप उसका हो गया, किसकी तरह? जटायु की तरह। श्याम गाते विशाल भुज चारी, श्याम
श्याम गाते विशाल भुज चारी,
स्तुति करते नयन भर,
स्तुति करते नयन भर बारी,
स्तुति करते नयन भर,
स्तुति करते नयन भर बारी।
स्तुति करते। तो दिव्य रूप धरो जातस तुलसी दाम मंडिता। दिव्य रूप उसका हो गया, तुलसी की माला विभूषित हो रही है। पीतवासा घन श्याम, पीताम्बरी उसके कंधे पर सुशोभित हो रही है। मेघवर्ण जैसा भगवान श्याम सुंदर का है वैसे रूप हो गया। पीतवासा घन श्यामो मुकुटी, सुंदर किरीट कुंडल धारण, सक्रीट कुंडल कुंडलान्विता, कुंडल भगवान नारायण की तरह कुंडल सुशोभित हो रहे हैं। और देखते ही देखते भगवान के दिव्य पार्षद आए और उसको लेकर के ठाकुर जी के धाम को चले गए। बोलो श्रीमद् भागवत महापुराण की। सभी ऋषि मुनियों ने कहा धन्या भागवती वार्ता प्रेत पीड़ा विनाशिनी। धन्य श्रीमद् भागवत महापुराण की कथा जो किसी भी तरह से दुर्लभ प्रेत पीड़ा से भी मुक्ति दे देती है। और उसके बाद में जब मुक्ति हो गई लेकिन और श्रोताओं की मुक्ति नहीं हुई, तो गोकर्ण जी महाराज ने कहा कि ये तो अच्छा नहीं हुआ, अन्याय हुआ है। और उन्होंने कहा अत्रैव बहवः सन्ति श्रोतारो मम निर्मला आनीतानि विमानानि न तेषां युगपथगतः। महाराज यहाँ तो मेरे सभी दिव्य श्रोता हैं, बड़े अच्छे श्रोता हैं, बड़ी श्रद्धा भक्ति से बेचारे घर से आकर के कथा सुन रहे हैं, इन सबकी मुक्ति क्यों नहीं हुई? केवल धुंधकारी के लिए ही लोग क्या कहेंगे? कहेंगे अपने भैया को मुक्त कर दिया व्यास जी ने और हम जहीं के तहीं बैठे रहे। इसलिए उन्होंने भगवान की कथा से प्रश्न कर दिया कि हे भगवत प्रिय कथा ऐसा क्यों हुआ? फल भेदा को तो जाता प्रब्रुवंत हरिप्रिया। हे भगवान की प्रिया भागवत कथा, ये फल भेद क्यों हो गया? तो आकाशवाणी हुई कि भागवत कथा ने कोई भेद नहीं किया है, ये भेद श्रोताओं ने किया है। बोले क्या किया? बोले न तेन मननम कृतम।
जिस श्रद्धा जिस भावना के साथ धुंधकारी ने कथा को सुना है, उस तरह से इन लोगों ने कथा को सुना ही नहीं। महत्व अगर देते तो ये 10 मिनट पहले भी काम खत्म करके कथा में आ सकते थे, लेकिन नहीं, अब तो कीर्तन करेंगे महाराज, होने दो, आराम से चलेंगे। उसके बाद में फिर तो कहने का तात्पर्य है कि दिव्य रूप धरो जात न तेन मननम कृतम, कथा का श्रृंगार, कथा का भाव। इसलिए इन लोगों ने महत्व नहीं दिया क्योंकि इन्होंने प्रेत योनि का दुख भोगा नहीं है। और जब प्रेत योनि का दुख भोग लेंगे ना, आपने देखा होगा जब मुर्दा जलता है ना, चलता है ना, तो आगे आगे क्या जाता है, एक घड़े को लेकर के जाते हैं। क्योंकि मरने के बाद में आत्मा प्यास से छटपटाती है, प्रेतात्मा। पेट उसका घड़े के समान होता है, लेकिन जो छेद होता है गले का वो एकदम सुई की छेद की तरह होता है। अब सुई की छेद किसी शीशे में हो तो आप नल के नीचे लगा दो, पानी जाएगा नहीं। इसलिए उसे पीपल के पेड़ से बांधा जाता है। अगर पास में कोई पेड़ हो उसमें एक छेद करके और एक कपड़ा लटका दिया जाता है ताकि टप टप करके पानी गिरे उससे, प्रेत आत्मा को तृप्ति के लिए, शांति के लिए। तो जिसने प्रेत योनि को भोगा नहीं है उसको कैसे पता लगेगा कि भागवत कथा का महत्व क्या है। गोस्वामी जी पहले लिख गए हैं कि जाके, किसी अन्य की लिखी हुई रचना है कि जाके पैर ना फटी विवाई, सो क्यों जाने पीर
पीर पराई, जाके पैरना फटी
के पैर ना विवाई।
सो का जाने पीर पराई।
तुलसीदास जी लिखते हैं, जो अति आतप व्याकुल होई, तरु छाया सुख जाने।
जाने सोई, जो अति आतप व्याकुल होई, तरु छाया सुख जाने सोई।
महाराज पेड़ की छाया का आनंद एसी गाड़ी में बैठ करके चलने वाले क्या जानेंगे पेड़ का महत्व क्या है। जो बेचारा गांव से 10-5 किलोमीटर पैदल चल के आ रहा हो और खूब जून का जुलाई का महीने का सूर्य तप रहा हो, और उसके बाद में जब कोई पेड़ मिल जाता है तब उसे पता लगता है कि वाह कितना आनंद आ रहा है। जो हतिया तप व्याकुल होई और तरु छाया सुख जाने सोई।
इसलिए इन लोगों ने उस भाव के साथ में कथा को श्रवण नहीं किया है। इस बात को सुनते ही गांववासी महाराज गोकर्ण जी के चरणों में गिर पड़े। कहा आपने एक बार अपने भाई के लिए कथा की, अब महाराज एक बार हमारे लिए भी कह दो, हम भी आपके ही हैं। अब हम एक एक मिनट का ध्यान रखेंगे, एक एक शब्द को ध्यान से सुनेंगे। महाराज उसके बाद में गोकर्ण जी महाराज ने अपने ग्रामवासियों के लिए फिर कथा की। श्रावणे मासि गोकर्णे कथा मूचे तथा पुनः सप्तरात्रवतीं भूया श्रवणं तैः कृतं पुनः। महाराज उसके बाद में परीक्षित जी महाराज ने श्रावण पहले कथा की थी आषाढ़ में मास में, और दूसरी कथा उन्होंने श्रावण मास में कथा की। श्रावणे मासि गोकर्ण कथा मूचे तथा पुनः। कितने दिन की कथा? सप्तरातवतीं भूया श्रवणम तैः कृतम। और महाराज 7 दिन की पुनः कथा हुई और पूरे ग्रामवासियों ने, क्षेत्रवासियों ने, तीर्थवासियों ने, जिसने जहां से सुना दौड़ पड़े आबाल वृद्ध नर नारी, और बड़ी श्रद्धा पूर्वक उन्होंने कथा श्रवण किया। इस कथा श्रवण का फल क्या मिला? कहा इस कथा का श्रवण का फल ये मिला कि अयोध्यावासिनः पूर्वं यथा रामेण संगता तथा कृष्णेन तेनीतम गोलोकम योगी दुर्लभम। जैसे कि भगवान श्री राम जी त्रेता में अपनी संपूर्ण प्रजा को लेकर के अपने धाम को चले गए थे। श्रीमद् भागवत में राम जी का उदाहरण दिया है, अयोध्या वासिनः पूर्वम यथा रामेण संगता। उसके बाद में भगवान कृष्ण जी उस कथा को जब बड़े श्रद्धा से गांव वालों ने सुना तो भगवान कृष्ण जी खुद ही वहां पर दिव्य रथ को लेकर के आ गए। और फिर क्या हुआ? बोले कथा श्रवण का फल ये मिला हुआ कि तथा कृष्णेन तेनीतम गोलोकम योगी दुर्लभम। भगवान कृष्ण महाराज आए और उन्होंने गोकर्ण को हृदय से लगाया, आत्मसात कर लिया, समस्त श्रोताओं को लिया, प्रजा सहित रघुवंश मणि और किम गवने निज धाम। तो अयोध्यावासिनः पूर्वं यथा रामेण संगताः तथा कृष्ण ने तेनीतम गोलोकम योगी दुर्लभम। योगियों के लिए भी जो दुर्लभ है यत्र, और कहते हैं यत्र सूर्यस्य सोमस्य सिद्धानाम न गति कदा। ऐसे दिव्य लोक को लेकर के गए जहां सूर्य नहीं पहुंचता है, चंद्रमा नहीं पहुंचते, बड़े बड़े सिद्धों की भी गति जहां नहीं होती है, सिद्धा नाम न गति गता तमलोकम ही गतास्ते तू। ऐसे दिव्य तमलोक को जहां भगवान कृष्ण गीता में कहते हैं ना तद भासयते सूर्यो न शशांको न पावकः यद गत्वा न निवर्तन्ते तद्धाम, उस लोक में गए।
कैसे, कौन से प्रताप से? कहा श्रीमद् भागवत श्रवात्, श्रीमद् भागवत कथा को श्रवण करने से वो उस दिव्यतम धाम को गए। बोलो श्रीमद् भागवत महापुराण की जय। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे।
श्री राधे श्री राधे श्री राधे।
इसके बाद में बताया गया कि कथा को कैसे कैसे करानी चाहिए। वो सब आप जानते ही हैं कि कथा का जब आपके मन में विचार आए तो कोई विद्वान ब्राह्मण के पास में जाए और मुहूर्त को निकलवा करके फिर कथा का शोधन करे। दूरे हरि कथा कैचित दूरे चाच्युत कीर्तना। कथा व्यास मंच बना जाए और महाराज देशे देशे विरक्ताए वैष्णवा कीर्तनोत्सुका, जो कीर्तन करने वाले साधु हो, संत हो या नर्मदा वासी हो, परिक्रमा करने वाले, उन संतों को बुलाओ, बैठाओ कि महाराज कीर्तन चलने दो। महाराज कीर्तन एक तरफ होता रहे मन कथा के बाद में। इसमें लिखा हुआ है भाग दूरे हरिकथा के चित दूरे चाच्युत कीर्तना, एक तरफ में। और कहते हैं स्त्रिया शूद्रादयो ये चातेषां बोधो यतो भवेत। कथा स्थल में स्त्रियों को भी बैठने की व्यवस्थित व्यवस्था की जाए और कोई ऊंच नीच का भेद न करे, सभी प्रकार के सभी वर्णों को बुला करके कथा में उनको स्थान दिया जाए। तेषां बोधो यतो भवेत, सभी लोग बैठ कर के कथा को श्रवण करें। और वक्ता कैसा होना चाहिए? का विरक्तो वैष्णवो विप्रो वेद शास्त्र विशुद्ध कृत। विरक्त सबसे पहले बताया कि वो संत हो, पारिवारिकता को जिसने छोड़ दिया हो। और दूसरी बात बताई वैष्णव हो, विष्णु और अपत्यम पुमान वैष्णवाह, जिसने वैष्णव दीक्षा ली हो। और वेद शास्त्र विशुद्ध कृत, विरक्तो वैष्णवो विप्रो ब्राह्मण हो और वेद शास्त्र विशुद्ध कृत, वेदों से शास्त्रों ने जिसने अपने ज्ञान को विशुद्ध शोधन कर लिया हो, विशुद्ध देह को विशुद्ध बना लिया हो, निरंतर कथाओं में ही जो रहता हो, वेद शास्त्र विशुद्ध कृत। और कहते हैं कि दृष्टांत कुशलो धीरो वक्ता कार्यात निष्प्रहा, वह वक्ता केवल कथा ही ना कहे, कभी कभी जटिल जो प्रसंग हैं उनको दृष्टांतों के माध्यम से भी समझाने में कुशल हो, दृष्टांत कुशलो धीरो। और कहते हैं कि कवि हो, कवि मानी बीच बीच में भजन के माध्यम से कथा में सरसता का अभ्युदय होता रहे। मध्य मध्य कीर्तनम कुर्यात, अगर कथा के बीच बीच में कीर्तन नहीं होता है तो भक्ति रस की धारा प्रवाहित नहीं होती है। इसलिए बीच बीच में भजन होते रहे, भगवत नाम संकीर्तन भी होता रहे। बहुत सुंदर सुंदर बातें बताई हैं। और कहते हैं कि वर्णम पंच विप्राणाम, वक्ता को वर्ण करने के साथ साथ में कम से कम 5 ब्राह्मण और वर्ण करें।
किस लिए? का वर्णम पंच विप्रण। एक तो वक्ता के समानांतर में एक वक्ता होना चाहिए विद्वान, ताकि आप वक्ता से ना पूछ सको तो वो दूसरा विद्वान है वो तुम्हारे संशय का अच्छेदन कर सके। वर्णम पंच विप्राणाम कथा भंग निवृत्तये, कथा भंग ना हो उसकी निवृत्ति, कथा भंग दोष आपको ना लगे उसके लिए, निवृत्ति के लिए। कथा भंग दोष क्या होता है? का कथा पूरी नहीं हो पाती, तो कथा पूरी ना हो तो यहाँ पर पंडित जी बैठे हुए हैं, वो भागवत जी का पाठ कर रहे हैं। जिन प्रसंगों को कदाचित हम नहीं संक्षेप में करेंगे और छोड़ देंगे तो पाठ उनका भी हो जाएगा, क्योंकि आत्माएं जो आपकी बैठी होंगी, यहाँ नवग्रह देवताओं का पूजन चल रहा है, गणेश जी महाराज बैठे हुए हैं, क्योंकि जहाँ भागवत कथा होती है वहाँ पर 33 करोड़ देवता विराजमान हो जाते हैं। समस्त सरिताएं, नर्मदा जी बड़ी प्रसन्न है, क्योंकि इस समय गंगा जी भी यहीं आई हुई हैं, तो गंगा चाहे जमुना चाहे रेवा सरस्वती तथा सारी नदियाँ यहाँ पर विराजमान है, सारे तीर्थ यहाँ पर विराजमान है जहाँ पर कथा होती है। यत्रेस्मिन् स्थले नित्यम श्रीमद् भागवता कथा भवेत, जहाँ पर भागवत कथा होती है समस्त तीर्थानि आगच्छन्ति, सारे तीर्थ वहाँ पर, और नद्या सरितस्तथा, पूरी नदियाँ और सरित भी वहाँ आकर के बैठ जाते हैं। इस समय सब आपके पूर्वज, आज आपके गांव के लिए सर्रा केसली के जितने लोगों के पूर्वज हैं, आसपास के लोगों के पूर्वज सभी प्रसन्न चित्त हैं कि भाई चलो आज हमारी मुक्ति के लिए काशी से कोई महाराज जी को बुला करके कथा हो रही है, इसलिए वो सब प्रसन्न हैं। और जिसके घर के लोग घर बंद करके नहीं आएंगे वे ही दुखी होंगे कि देखो जितना खुद जा रहे हैं ना हमें ले जा रहे हैं, क्योंकि आप ही के शरीर में बैठ करके आपके पूर्वज आके कथा सुनेंगे। इसलिए कथा में अगर आप पूर्वजों की मुक्ति चाहते हो, उनके लिए कुछ करना चाहते हो, क्योंकि हमारे यहाँ की परंपरा है जीते जी तो कुछ पूजा नहीं करेंगे, सेवा नहीं करेंगे, मरने के बाद में फोटो टांग के उसमें फिर उसकी आरती करेंगे, आदत है। इसलिए जीते जी अपने माता पिता की सेवा करो, अगर नहीं कर पाए तो जो कथा हो रही है इसमें बैठ के कथा सुनो नित्य पूर्वक, उनकी मुक्ति हो जाएगी। वर्णम पंच विप्राणाम कथा भंग निवृत्त, कथा दोष ना हो उसके लिए ब्राह्मणों का वर्ण करना चाहिए। वो गायत्री का जाप करें, ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करें, भगवत जी का पाठ करें, भगवत गीता का पाठ करें। इसलिए और कथा कब शुरू होनी चाहिए? आसूर्योदयमारभ्य सार्धत्ति प्रहरांतकम वाचनीया कथा सम्यक धीरे कंठो सुधीमता, सूर्योदय से प्रारंभ हो जाए। आज सूर्योदय मारभ्य तो लिखा है, लेकिन ये नहीं लिखा है कि कथा कब तक होनी चाहिए। कभी कभी लोग कहते हैं कि रात्रि में कथा नहीं होनी चाहिए। एक बार कथा अपनी हो रही थी यहाँ सेमरी हरचंद में, पहली कथा थी, कोई देवता है पेड़ के नीचे, ये ब्रह्म देवता है कौन है, वहां पर कथा हो रही। अब महाराज कथा में श्रोता भी होते हैं और श्रोता भी होते हैं और श्रोता भी होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं, श्रोता, सरोता और श्रोता। श्रोता माने जो पूरे दत्तचित्त होकर के कथा सुने, और श्रोता माने जिनको कथा में आके नींद आ जाए, आराम से वहीं पर झपकी ले ले।
और श्रोता बड़े खतरनाक होते हैं, बीच में काट छांट करके ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, ये नहीं है तो वो नहीं, बड़ा खतरा होता है। सो एक सज्जन हमारे पास में आ गए, बड़ी पुरानी बात है। एक सज्जन आए हमारे पास में खर्रा लेकर के, बोले महाराज थोड़ा सा इनका उत्तर। उसमें लिखा था कि सूर्यास्त के बाद में कथा होनी नहीं चाहिए, दोष लगता है, जजमान की हानि होती है। और फिर और भी प्रश्न थे। हमने कहा देखो हमें तो मालूम है कि तुम पान बेचने वाले हो, रोज तुम हमें इलायची देते हो, बड़े भक्त हैं वो सज्जन। हम कहा रोज तुम हमें इलायची देते हो और तुम पान बेचने वाले, तुम्हारा तो ये लिखा कुछ है नहीं, तुम्हें तो कुछ मालूम है नहीं कि कब कथा शुरू होनी चाहिए कब खत्म होनी चाहिए। जिनने लिखी है उनको बुलाओ हमारे पास में, तो हम उनसे बताएं कि कथा कब होनी चाहिए कब नहीं होनी चाहिए। अब खैर वहाँ के किसी मंदिर के पुजारी जो भी थे कुछ थे, तो अब कोई महाराज थे। श्रीमद् भागवत में लिखा है कि सदा सेव्या सदा सेव्या श्रीमद् भागवती कथा, सदैव सेवन करो। अब आप यहां पर कथा तो आप कहोगे कि सूर्यास्त, लेकिन अमेरिका में तो जहां से सूर्यास्त होगा वहां पर दिन हो जाएगा, कथा तो चलेगी। सूर्य कभी अस्त तो होते ही नहीं है महाराज, दिशा बदल देते हैं लेकिन अस्त नहीं होते कभी। आज सूर्योदय मारभ्य सार्धत्ति प्रहरांतकम वाचनीया कथा सम्यक धीर कंठो से कर्ता ब्राह्मण कर्तव्य मध्यान्ह, अब इसकी तो कहने की जरूरत है नहीं। और कैसे रहें इसके लिए जजमानों को देखो, ऐसा नहीं कि चंदा दिया है तो वही, ठाकुर जी ने आपको कुछ नहीं दिया है तो जो आप मन से भागवत जी महाराज से कह दो भगवान को, और कंजूस बन के मत क्या बता रहे हैं। कंजूस मानी जानते हो? कंजूस मानी होता है कि अगर कंकड़ दूध में गिर जाए तो अगर कंकड़ फेंकोगे तो उसमें कुछ दूध चला जाएगा, उसको भी मुख में रख करके जो चूस ले कि कंकड़ का दूध फालतू न चला जाए। और ऐसे ही अर्थ है मक्खी चूस का कि खूब भगवान ने दिया, महाराज जी ने जी अच्छा रास्ता बता दिया कि हम तो आपकी निष्काम भाव से कथा सुनते हैं, हमें भी फल देना। ऐसे भाव से भी आप बैठोगे तो कथा का फल आपको मिलेगा। बाद में जो श्रद्धा चढ़ा दो। तो इस प्रकार से कहते हैं कि क्या भोजन करें, जजमानों को क्या भोजन करना चाहिए कथा सुनने वालों। फलाहारेण वा भाव्यम एक भुक्तेन वा भाव्यम एक भुक्तेन। अच्छा है कि अगर आप पूरे 7 दिन तक फलाहार करो, और अगर 7 दिन फलाहार करके आप कथा नहीं सुन सकते, एक भुक्तेन वा पुनः एक टाइम पर आप भोजन कर लो। और कहते हैं कि फलाहारेण वा भाव्यम एक भुक्तेन वा पुनः सुख साध्यम भवेद्यत्यु कर्तव्यम श्रवणाय तत्। और फिर आगे कह देते हैं कि चाहे आप अगर एक टाइम कर सकते हो तो करो, अगर वो भी ना होता हो तो सुख साध्यम, जिससे तुम आराम से कथा सुन लो वो ही करो। भोजन करने से सुन सकते हो तो भोजन करो, खूब आराम से करो, मना नहीं। भोजनम तु ब्रह्मण्ये कथा विघ्न करो यदि।
अगर उपवास करने से आपको कमजोरी आ जाए और कथई में ना बैठ पाओ, चक्कर आने लग जाए, तो कहते हैं भोजनम तु बरम मन्ये, श्रीमद् भागवत में लिखा है, तो आप भोजन करके सुनो, कथा विघ्न करो। इसलिए नोपवासो बरा प्रोक्ता, नोपवासो कथा विघ्न करो। यदि कहते हैं कि यदि उपवास करने से कथा में विघ्न आ जाए तो उपवास भी श्रेष्ठ नहीं है। नोपवासो बरा प्रोक्ता कथा विघ्न करो यदि। और सप्ताह प्रसिद्ध ये कथा सुना रहे हैं नारद जी को। कौन कीर्तन कर रहे थे? प्रहलादस्तालधारी तरल गति तया चौदिवा कांशधारी वीणाधारी सुरर्षि स्वर कसलतया रागी कर्तार्जुनो भूत इंद्रोवादीन मृदंगम जय जय शुक्राह कीर्तने ते कुमारा यत्राग्रे भाववक्ता सरस रचनया व्यास पुत्रो बभूव। श्री प्रहलाद तालधारी, प्रहलाद जी महाराज ताल बजा रहे थे। वीणाधारी सरस्वती नारद जी महाराज वीणा बजा रहे थे। सरस्वती जी सितारा बजा रही। इस मंगलमय संकीर्तन में ये कहते हैं इंद्र कितने बड़े देवता, लेकिन वो शर्माते नहीं, जमीन पर बैठा करके बैठ करके मृदंग बजाते हैं। इंद्रो वादेन मृदंगम जय जय शुक्राह। कथा के बीच बीच में जय बोलना चाहिए। तो जो वहां पर सनकादि हैं वो जय हो जय हो की आवाज लगा रहे हैं, जय जय शुक्राह जय हो व्यास जी महाराज की बड़ी सुंदर कथा हो रही, जय जय शुक्राह कीर्तने ते कुमारा। कुमार जय जय बोल रहे हैं सुखदेव जी की, सनक सनंदन सनातन कुमार। इसलिए कहते हैं कि यत्राग्रे भाववक्ता सरस रचनया व्यास पुत्रो बभूव। व्यास पुत्र सुखदेव जी महाराज जिनके सामने कथा सुना रहे हैं वे बड़े ही सौभाग्यशाली हैं। आज की कथा का यहीं पर विराम होगा और कल से आप ध्यान रखना टाइम का। अपन अगर 4 लोग भी होंगे तो यहाँ पर मंच शुरू हो जाएगा। प्रारंभ में 12 बजे से हमारे दीनदयाल शास्त्री जी के बड़े आचार्य हैं, बहुत सुंदर भजन गाते हैं। आप इनकी मधुर मंगलमयी वाणी से सुंदर सुंदर भजनों को श्रवण करेंगे। हमारे संगीतज्ञों के बड़े अच्छे अच्छे हमारे संतोष जी, क्या भार्गव, हाँ श्री संतोष जी बागवान जी तबले पर आपको देख ही रहे हैं, आपको संगत कर रहे हैं। और अभिषेक जी कोरस पर हैं और हमारे दीपक जी, दिलीप जी हैं, लेकिन लोगों ने बड़े प्रेम से इनका नाम माँ बाप ऐसी नाम पहले कर देते थे ना, पप्पू और वो सब वगैरह, वो आगे सुनाएंगे कभी आप। तो दिलीप जी हैं, दिलीप जी बहुत सुंदर आपको व्यंजन के माध्यम से बड़े अच्छे संगीतज्ञ हैं, सभी कुशल हैं, मर्मज्ञ हैं। और साथ साथ में हाँ नटराज जी, नटराज जी की मंगलमयी जो क्या कहते हैं उसको, पैड, साइड रिदम, उनके माध्यम से आप वो सुन रहे हैं।
नटराज,
तो कल बिल्कुल आप कोशिश करना कि ज़िंदगी जब तक रहेगी फुर्सत ना होगी काम से, कुछ समय ऐसा निकालो, प्रेम कर लो राम से। और ऐसा है कि कल इतना लेट हम नहीं करेंगे क्योंकि आज 7 दिन की कथा है, कथा पूरी करनी है। अगर आज सप्ताह भी हम नहीं करते तो ये सब वो महात्मा तो फिर वो कल चला जाता, फिर कथा लेट होती हुई चली जाती, इसलिए थोड़ा सा लेट किया गया है। तो आप कल यथा समय उपस्थित होकर के कथा को श्रवण करें। ग्रामवासियों से और कार्यकर्ताओं से, समिति के लोगों से विनम्र आग्रह है कि जो कथा आपने की है और आयोजक ही अगर पूरे उपस्थित नहीं होंगे तो फिर उनको दोष भी लगेगा। और जिनके गांव में कथा हो रही हो, अगर वो सब लोग आकर के आगे नाव न आगे आए नाग न पूजिए और बामी पूजन जाए, अपने घर में गांव में कथा हो रही हो इतनी अच्छी और उसको ना सुनो और बाहर बाहर जाके हम तो कथा सुनने हरिद्वार जा रहे हैं, हम तो कथा सुनने वृंदावन जा रहे हैं, तो फिर वो कथा महारानी जी नाराज हो जाएंगे, पर के लिए यहाँ तो बैठे हैं पहले इसको सुनो। इसलिए आप लोग पुरुषों से भी निवेदन है आप लोगों से कि आप लोग कोशिश करो कि माताओं को जल्दी फारिग कर दो कि कोई बात नहीं, जो है बने खाए और अपने आकर की कथा में बैठो। और कोशिश करना कि सामने अगर बैठोगे ना तो थोड़ा सुनाने वाले को भी बहुत अच्छा लगता है। और वैसे भी कहा है पुरतो मार्तो सत्यम मंदिर गुणनम, तो अगर कुर्सी की जरूरत ना हो, कुर्सी अगर जरूरत है, अगर स्वास्थ्य अच्छा ना हो तो जरूर आप कुर्सी पर बैठें, कोई दिक्कत नहीं व्यास गद्दी को, अन्यथा आप सामने बैठ करके कथा श्रवण करेंगे तो हमको भी आनंद आएगा और आपको भी आनंद की अनुभूति होगी। इन्हीं शब्दों के साथ में आज हम वाणी को विराम देंगे। और मंच संचालक अगर कोई सज्जन है तो अगर कोई सूचना देना चाहते हैं तो आ जाएं, और नहीं तो फिर हम समापन की ओर लग चलते। गोविंद मेरो है गोपाल मेरो है,
गोविंद मेरो है गोपाल मेरो है,
श्री बांके बिहारी
नंदलाल मेरो है। श्री बांके बिहारी नंदलाल मेरो है, गोविंद मेरो है गोपाल मेरो है, गोविंद मेरो है गोपाल मेरो है।
बांके बिहारी
है श्री बांके बिहारी नंदलाल मेरो है, गोविंद मेरो है गोपाल मेरो है, गोविंद मेरो है गोपाल मेरो है।
मैं बांके बिहारी नंदलाल मेरो है।
है श्री बांके बिहारी नंदलाल मेरो है,
गो
गोपाल मेरो है, गोविंद मेरो है, गोपाल मेरो है।
श्री बांके बिहारी
श्री बांके बिहारी नंदलाल मेरो है, गोविंद मेरो है, गोपाल मेरो है, गोविंद मेरो है, गोपाल मेरो है।
है गो श्री बांके बिहारी नंदलाल मेरो,
श्री बांके बिहारी नंदलाल मेरो है, गोविंद मेरो है, गोपाल मेरो है, गोविंद मेरो है, गोपाल मेरो है।
श्री बांके बिहारी नंदलाल मेरो,
श्री बांके बिहारी नंदलाल मेरो है, गोविंद मेरो है, गोपाल मेरो है, गोविंद मेरो है, गोपाल मेरो है।
श्री बांके बिहारी नंदलाल मेरो है।
श्री बांके बिहारी नंदलाल मेरो है, गोविंद मेरो है, गोपाल मेरो है, गोविंद मेरो है, गोपाल मेरो है।
गो हरि बोल। श्री बांके बिहारी नंदलाल मेरो,
श्री बांके बिहारी नंदलाल मेरो है,
गोविंद मेरो है गोपाल।
गोविंद मेरो है, गोपाल मेरो है।
बोलो श्री वृंदावन बिहारी लाल की, श्रीमद् भागवत महापुराण की, नर्मदा मैया की जय।
जय हो, जय हो, जय हो।
जय श्री
राधे श्री राधे
जय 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 जय।
श्री राधे श्याम।
आरती तैयार है?
ओम ज्वालामालिन्यै नमः, रत्नेश्वरे नमः।
सर्वोपचारार्थे गंधपुष्पाणि समर्पयामि।
वाला है।
ये शांति गीत पावन पुनीत पापों को मिटाने वाला, हरि दर्श कराने वाला।
होए सुख करनी ये दुख हरिणी,
ये सुख करनी ये दुख हरणी,
ये सुख करनी ये दुख हरिणी,
ये सुख करनी ये दुख हरणी।
श्री मधुसूदन की आरती, पापियों को पाप से है तारती।
भागवत भगवान की है आरती,
आरती, पापियों को पाप से है तारती। हे मधुरी बोल जग पंथ खोल, सन्मार्ग बताने वाला, बिगड़ी को बनाने वाला है।
ये मधुर बोल जग पंथ खोल सन्मार्ग बताने वाला, बिगड़ी को बनाने वाला।
ओए मधुरी बोल जग पंथ खोल, सन्मार्ग बताने वाला, बिगड़ी को बनाने वाला है।
ये मधुर बोल जग पंथ खोल सन्मार्ग बताने वाला, बिगड़ी को बनाने वाला।
और श्री राम यही घनश्याम यही,
श्री राम यही घनश्याम यही,
श्री राम यही घनश्याम यही,
श्री राम यही घनश्याम यही।
प्रभु महिमा की है आरती, पापियों को पाप से है तारती।
भागवत भगवान की है आरती, पापियों को पाप से है तारती,
आरती हाँ पापियों को पाप से है तारती,
हाँ पापियों को पाप से है तारती।
से है तारती। कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा वसंतम हृदयारविंदे, सदा वसंतम हृदयारविंदे भवं भवानी सहितं नमामि। तमेव माता च पिता त्वमेव, तमेव बन्धु च सखा त्वमेव, तमेव विद्या द्रविणं त्वमेव, तमेव विद्या द्रविणं देव त्वमेव सर्वं मम देव देव।
त्वमेव विद्या द्रविणं त्वमेव सर्वं मम देव देव।